जी अस्सलाम वालेकुम। CFAP 6 आज के लेक्चर का आगाज करते हैं, लेक्चर नंबर 26। आज के लेक्चर में हम दो स्टैंडर्ड कवर करने जा, एक ही बजाय दो स्टैंडर्ड कवर करने जा रहे हैं, दोनों इंटर रिलेटेड है, ISA 402 और ISA 3402। लेकिन स्टैंडर्ड की तरफ चलने से पहले, स्टैंडर्ड की तरफ चलने से पहले आपको होम असाइनमेंट दी थी, ठीक, उसमें रिस्क असेसमेंट का टॉपिक हमने प्रीवियस लेक्चर में कवर किया था, आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे, असाइनमेंट किया तो दिखाइए, शाबाश जी, आप दिखाइए असाइनमेंट, शाबाश, हम्म, आप भी दिखाइए, शाबाश। अच्छा, ये, अ, कुछ प्रेजेंटेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहा हूं। देखिए, मैंने आपसे कहा था रिस्क असेसमेंट का क्वेश्चन करना है दो तरह की प्रेजेंटेशन। एक तो ये कि आपने दरमियान में लाइन लगानी है, ठीक है, यानी अपने पेज को, पेज को दो हिस्सों में डिवाइड करना है। जैसे ये देखिए, अगर आपको नजर आ रहा हो, नजर नहीं आ रहा होगा, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। इन स्टूडेंट ने क्या किया है कि पेज को दो लाइनें लगाई, लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि क्लियरली डिफरेंशिएट है दोनों पार्ट, लेफ्ट पार्ट भी और राइट पार्ट भी। लेफ्ट पे उन्होंने रिस्क आइडेंटिफाई किया, अंडरलाइन किया और उसके बाद उनके रिस्क की एक्सप्लेनेशन लिखी और उसके आगे प्रोसीजर लिख दिए, ठीक है। फिर लाइन लगा के इस रिस्क और इसके प्रोसीजर को अलग कर दिया, आगे दूसरा, वैसे बेहतर होता है एक आधी लाइन आप खाली छोड़ देते ताकि डिफरेंशिएट हो जाता। फिर दूसरा रिस्क लिखा, उसकी एक्सप्लेनेशन, उसके प्रोसीजर। इसी तरह सोन, ये प्रेजेंटेशन बिल्कुल ठीक है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं बिल्कुल, आगे ऑनवर्ड भी इसी तरीके से है। अच्छा, ये दूसरे स्टूडेंट, इनकी प्रेजेंटेशन थोड़ी सी डिफरेंट है, लेकिन है ये भी ठीक। ये इन्होंने क्या किया, पेज पे पहले इन्होंने रिस्क लिख दिया, जैसे रिसीवेबल में रिस्क है, इसके बाद इस रिस्क को एक्सप्लेन किया, नंबर दे दिया 1, एक्सप्लेन किया और उसके आगे प्रोसीजर लिख दिया 1 2 3। ये भी बिल्कुल ठीक। प्रोसीजर लिखने के बाद उन्होंने लाइन लगाई, जगह छोड़ी और उसके बाद आगे दूसरा रिस्क, उसकी हेडिंग दी, एक्सप्लेन किया और उसके प्रोसीजर लिख दिया, ठीक है, ये भी बिल्कुल ठीक है। इन्होंने पैरेलल आमने सामने लाइन लगा के नहीं किया, लेकिन इन्होंने हर रिस्क अलहदा से स्पेसिफिकली आइडेंटिफाई किया, डिस्कस किया और उसी रिस्क से रिलेटेड प्रोसीजर लिखे, ठीक है। ये प्रेजेंटेशन भी बिल्कुल ठीक है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इक्वली करेक्ट। मैं पर्सनली पहले वाली प्रेजेंटेशन को प्रेफर करता हूं लाइन लगा के, लेकिन ये प्रेजेंटेशन भी बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तब होती जब सारे के सारे रिस्क इकट्ठे कर देते और सारे के सारे प्रोसीजर इकट्ठे कर देते, उसमें प्रॉब्लम होती, वो तरीका गलत है, इसलिए कि उसमें पता नहीं चलता कौन सा प्रोसीजर किस रिस्क के लिए। अच्छा, ये एक और स्टूडेंट है, बाज़ औक़ात कोई पेज का साइज लग रहा था ना हमें कि छोटा है, तो हम दरमियान में लाइन लगाने को अवॉइड करते हैं। तो इन स्टूडेंट को लगा कि शायद पेज का साइज छोटा है, इन्होंने क्या किया, इस पूरे को एक पेज एज्यूम किया, लेफ्ट साइड पे प्रोसीजर और उसी तरह राइट, सॉरी लेफ्ट साइड पे रिस्क और उसकी आइडेंटिफिकेशन, राइट साइड पे इसके प्रोसीजर्स, ठीक है। इसी तरह आगे उन्होंने इसी तरीके से किया होगा, इस पेज पे सारे रिस्क और उसकी एक्सप्लेनेशन और राइट साइड पे उसके प्रोसीजर। पर्सनली, अ, ये रिकमेंडेड अप्रोच नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसमें एग्जामिनर नॉर्मली, जैसे मैं अगर एग्जामिनर हूं तो मैं, अ, इसको अलहदा पेज कंसीडर करूंगा, इसको अलहदा पेज, पहले ये सारा पढ़ूंगा फिर इस तरफ जाऊंगा, उसमें रिस्क है कि हो सकता है एग्जामिनर जो है वो मिस जज करे कि इस रिस्क से रिलेटेड वो देखिए आगे दूसरा रिस्क लिखा है, इसके प्रोसीजर तो लिखा ही नहीं। तो बेहतर यह है कि आप या तो लाइन लगा के लेफ्ट राइट कर लें या ऊपर पहले रिस्क सारा एक्सप्लेन करके नीचे प्रोसीजर कर लें, ठीक है जी। अच्छा, फिर इसके बाद, हाँ जी ठीक है, ठीक, हाँ जी, ये एक और स्टूडेंट, अब इसमें बताइए क्या प्रॉब्लम है।
इन्होंने डिस्कशन।
हाँ हाँ शाबाश, इन्होंने रिस्क को आइडेंटिफाई किया है, रिस्क को आइडेंटिफाई किया है और उसके प्रोसीजर लिख दिए, एक्सप्लेनेशन नहीं लिखी। तो आपने एक्सप्लेनेशन भी लाजमी लिखनी है, ठीक है। हो सकता है उन्होंने कहा हो कि समझ लो मुझे आ गई, अब क्या उस पर टाइम जाया करना, डायरेक्ट प्रोसीजर ज्यादा है मैं वो लिखे जाए, बिल्कुल ठीक है, प्रोसीजर ज्यादा अहम है और एक्सप्लेनेशन कंपैरेटिवली ईजी होती है, लेकिन फिर भी एक चीज को आप अपनी प्रैक्टिस का हिस्सा बनाएंगे ना तो एग्जाम में भी स्किप होने का चांस नहीं है, वरना हो सकता है एग्जाम में भी आप इसी तरीके से स्किप कर दें एक्सप्लेनेशन। इसमें एक्सप्लेनेशन आपने जरूर इंक्लूड करनी है। हाँ, एक्सप्लेनेशन कितनी होनी चाहिए ये आपकी जजमेंट है, ठीक है, वो चाहे तीन लाइनों में खत्म कर दे चाहे छह लाइनों तक ले जाए, वो आपकी जजमेंट है। क्लियर? रिस्क असेसमेंट के क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम, कोई कंसेप्ट, कोई चीज डिस्कस करना चाहते हो तो पूछ लें, या आप चाहते हो फर्दर कोई हम मजीद प्रैक्टिस करें वो भी बता दीजिए। अब जो मेरे लिहाज से जो अंडरस्टैंडिंग वाली चीजें थी वो सारी मैंने आपको समझा दी है, ठीक है। हाँ, एक चीज का आपने ध्यान रखना है, प्रैक्टिस करते हुए आपने लेटेस्ट से बैकवर्ड नहीं चलना, ठीक है। नॉर्मली स्टूडेंट होते हैं वो प्रैक्टिस इस तरीके से कर रहे होते हैं कि पहले लेटेस्ट क्वेश्चन करें, जैसे विंटर 22 का पहले किया, फिर समर 22, फिर विंटर 21, समर 21। मेरी सजेशन है रिस्क असेसमेंट में बाकी के क्वेश्चन, क्योंकि बाकी के स्टैंडर्ड में आपने देखा होगा जो ऐसे स्टैंडर्ड्स हैं जो कि, अ, ज्यादा आई कैप के फेवरेट हैं, उनमें तो ज्यादा पास पेपर के क्वेश्चन होते हैं, लेकिन कुछ स्टैंडर्ड ऐसे हैं जिनमें दो तीन, दो तीन क्वेश्चन हैं क्योंकि उसकी टेस्टिंग कम है। रिस्क असेसमेंट की टेस्टिंग ज्यादा है, इसलिए मेरी सजेशन ये है कि इसमें थोड़ा तरतीब से फॉलो करें। अगर इसमें क्वेश्चन की तादाद कम होती ना, चार पांच सिर्फ होते, तो मैं आपसे कहता भाई जैसे मर्जी कर लें, लेकिन चूंकि इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा है, मेरी सजेशन ये है कि आप इजी टू डिफिकल्ट वाली तरतीब से करें, ठीक है, टाइम ऑर्डर से नहीं बल्कि इजी टू डिफिकल्ट। इसी पर्पज के लिए आपको जो नोट्स दिए गए उसमें पहले पेज के ऊपर मैंने तीन तरह की बल्कि चार तरह की क्लासिफिकेशन किया, ठीक है, एक इजी क्वेश्चन, एक मॉडरेट, एक डिफिकल्ट और फिर एक कंट्रोल्स वाले। तो आपने पहले कोशिश करनी है इजी वाले क्वेश्चन में से तीन चार क्वेश्चन पिक करें, उनको अटेम्प्ट करें, फिर मॉडरेट वाले क्वेश्चन में से कोई तीन चार क्वेश्चन पिक करें, उनको अटेम्प्ट करें, फिर उसके बाद डिफिकल्ट की तरफ जाएं और उसके बाद फिर कंट्रोल्स की तरफ जाना, ठीक है। पहले इजी में से कुछ क्वेश्चन पिक करने हैं। अब मैं ये भी नहीं कह रहा इजी के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके मॉडरेट की तरफ जाएं, वो तो आप पता चले पूरा सेशन निकल गया क्वेश्चन करते के साथ, ठीक है। अगर आपके पास टाइम है सारे क्वेश्चन करें, टाइम कम है, जैसे जिन स्टूडेंट्स के अटेम्प्ट जून में है वो सिर्फ चंद एक क्वेश्चन लेटेस्ट इजी कैटेगरी में से लेटेस्ट क्वेश्चन पिक करें, उनको अटेम्प्ट करें, फिर मॉडरेट में से लेटेस्ट क्वेश्चन पिक करें, अटेम्प्ट करें, फिर उसके बाद जो एडवांस या डिफिकल्ट वाले क्वेश्चंस हैं उनकी तरफ जाएं, ठीक है। अब बाकी रिस्क असेसमेंट में आपकी सिर्फ प्रैक्टिस है, जितनी प्रैक्टिस कर लें उतना ही बेहतर है।
क्लियर? अब आगे चलें आज के टॉपिक की तरफ। अच्छा, आज के टॉपिक में पहले मैं कंसेप्ट बिल्ड करना चाह रहा हूं। 15-20 मिनट में कंसेप्ट बिल्डिंग के ऊपर लगाऊंगा, या शायद इससे भी ज्यादा टाइम लग जाए। अगर कंसेप्ट, क्योंकि ये नया स्टैंडर्ड है आपके लिए, कंसेप्ट भी नया, अगर कंसेप्ट बिल्ड हो गया, क्लियर हो गया आपको, उसके बाद आगे प्रोसीजर्स बहुत आसान हो जाएंगे आपके लिए। ठीक है, कंसेप्ट। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ऑडिटर ने जो रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर, सॉरी, ऑडिटर के जो टोटल प्रोसीजर्स होते हैं, जो हमने शायद I S A 500 में पढ़े थे, 7 तरह के प्रोसीजर होते हैं और 3 उसके टाइप्स होती हैं बाय पर्पस। 7 तरह के प्रोसीजर होते हैं, इंक्वायरी, ऑब्जर्वेशन, इंस्पेक्शन वगैरह, 3 उसके बाय पर्पस होते हैं, risk assessment procedure, test of controls और substantive procedure. Risk assessment procedure, test of controls और सब्सटेंटिव प्रोसीजर। अच्छा, मुझे बताइए, क्या हम अपने, अ, ऑडिट के दौरान में अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ऑब्टेन करते हैं? क्लाइंट के जो इंटरनल कंट्रोल है उनकी अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करते हैं? पक्का कंफर्म कि कभी करते हैं कभी नहीं, ऑप्शनल है, हमेशा करते हैं। शाबाश। अच्छा, एक होता है लफ्ज, गौर से सुनिएगा, अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंटरनल, ये सब में कंसेप्ट I S A 315 में डिस्कस हुआ है, लेकिन चूंकि अभी वो हमने नहीं पढ़ा तो मैं बेसिक लेवल पे ही आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं। बेसिक अंडरस्टैंडिंग भी अगर आपको क्लियर है तो हमारा काम हो जाएगा। एक होता है लफ्ज अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल, एक होता है टेस्ट ऑफ कंट्रोल। क्या दोनों एक ही चीज है या फर्क है? दोनों में फर्क है। शाबाश। अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल है बेसिक लेवल पे इंटरनल कंट्रोल को अंडरस्टैंड करना, जैसे वो डिजाइन हुए हैं कि नहीं, ठीक ठीक तरह से डिजाइन हुए हैं कि नहीं। जैसे फर्ज कीजिए हमारा रिस्क है कि क्रेडिट सेल पुअर कस्टमर को हो सकती है, इसके लिए कंट्रोल डिजाइन हुआ। एक होता है डिजाइन होना, एक होता है ऑपरेट होना। डिजाइन क्या हुआ कि आ, आ, उनकी क्रेडिट सेल करने से पहले एक रिसर्च रिपोर्ट बनाई जाएगी जिसमें उनकी फाइनेंशियल पोजीशन को वैल्यूएट किया जाएगा, अ, उनकी कोई ना कोई सिक्योरिटी हो सकता है उनसे ली जाए और एक क्रेडिट लिमिट असाइन की जाएगी। अब ये क्रेडिट लिमिट असाइन करना एक कंट्रोल है। क्या आप समझते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव है कंट्रोल का, क्या कि पुअर कस्टमर को सेल ना हो, उस ऑब्जेक्टिव के लिए ये कंट्रोल सही डिजाइन हुआ है कि क्रेडिट लिमिट असाइन की जाए? है? क्या कंट्रोल ऑब्जेक्टिव को सामने रखें, कंट्रोल ऑब्जेक्टिव एक पुअर कस्टमर को सेल नहीं होनी चाहिए क्रेडिट सेल, कंट्रोल ऑब्जेक्टिव को सामने रखते हुए ये जो कंट्रोल डिजाइन किया गया है, कंट्रोल एक्टिविटी डिजाइन की गई है कि क्रेडिट लिमिट सेट करनी है और सेल करने से पहले इसको चेक करना है, क्या ये रेलिवेंट है? बिल्कुल सही डिजाइन हुआ है, बिल्कुल सही डिजाइन हुआ है। और अगर कंट्रोल ये डिजाइन हुआ हो कि भाई जिसको भी क्रेडिट सेल करेंगे ना उसे, उसे कसम उठवा लेंगे कि भाई वादा करो कसम खा के तुम हमें पैसे दे दोगे, और वो कहेगा ठीक है सर मैं कसम खा लेता हूं, ए, क्या ये कंट्रोल सही डिजाइन हुआ है? नहीं हुआ। तो देखिए सबसे पहले हमारा मकसद ये होता है हमने कंट्रोल को अंडरस्टैंड करना है। अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल का मतलब है देखा जाए कंट्रोल सही डिजाइन हुआ है कि नहीं, सही इंप्लीमेंट हुआ है कि नहीं। ठीक है, मैं लफ्ज इंप्लीमेंट की बजाय डिजाइन का वर्ड ज्यादा यूज कर रहा हूं। कंट्रोल सही डिजाइन हुआ कि नहीं, एग्रीड।
अगर कंट्रोल सही डिजाइन हुआ है, क्या एज ऑडिटर हमारी तसल्ली हो जानी चाहिए कि हमें देखना चाहिए वो सही ऑपरेट भी हो रहा है कि नहीं, ऑपरेट भी हो रहा है कि नहीं। एक स्टूडेंट ने, अ, अपना स्टडी शेड्यूल ही गलत बनाया, ऑब्जेक्टिव है एग्जाम की अच्छी तैयारी करना, शेड्यूल ही उसने गलत बनाया, ठीक है, मुश्किल सब्जेक्ट को थोड़े टाइम दे दिया, इजी वाले को ज्यादा। इसका मतलब है कंट्रोल ऑब्जेक्टिव के लिहाज से उसका डिजाइन सही नहीं है। और एक स्टूडेंट ने प्लान सही बना लिया, डिजाइन सही किया, लेकिन क्या हमें उसके डिजाइन को देख के कह देना तसल्ली कर लेनी चाहिए बस अब अच्छी तैयारी हो जाएगी, कि देखना चाहिए सही, वो ऑपरेट इफेक्टिवली ऑपरेट भी हो रहा है कि नहीं, उसके ऊपर रोजमर्रा की ला-, अमल हो रहा है कि नहीं हो रहा, भाई ये भी देखना चाहिए ना। ये होता है operating effectiveness of control. Standard हमें I S A 315 simple ये कहता है, आप किसी भी क्लाइंट पे जाए ना स्टेप, तो आपने पहले understanding of internal control obtain करना है, ये तो करना ही करना है। अगर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल से पता चले कंट्रोल सही डिजाइन हुए हैं तो आपने उसकी ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस को भी टेस्ट करना है। ये बात समझ आ रही है। अब सारी डिस्कशन को समराइज कर रहा हूं, अगर आखिरी जुमला समझ आ गया तो उसका मतलब अभी तक की सारी बातें समझ आ गई। वो जुमला ये है कि डिजाइन ऑफ कंट्रोल एक अलहदा चीज है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल एक अलहदा चीज है। Test of control design of control से आगे की चीज है, एडवांस की चीज है। पहले डिजाइन ऑफ कंट्रोल देखते हैं सही है कि नहीं, फिर टेस्ट ऑफ कंट्रोल देखेंगे। क्लियर? चलिए शाबाश। ये हमारा पहला चेक पॉइंट जिसमें मैंने आपको डिजाइन ऑफ कंट्रोल और ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस कंट्रोल में फर्क बता दिया। लिख लें कि सर ने बता दिया है design of control versus operating effectiveness of control, इनमें फर्क पता चल गया आपको, ठीक है। अच्छा, अब मैं सिर्फ बेसिक कंसेप्ट्स को लेके चलूंगा इस स्टैंडर्ड में। इस स्टैंडर्ड में आपको यह नहीं बताया जाएगा सेल्स पे कंट्रोल क्या होते हैं, परचेज पे कंट्रोल क्या होते हैं, सिर्फ ब्रॉड लेवल का कंसेप्ट दिया जाएगा कि कंट्रोल्स होते हैं, हर एरिया में होते हैं, हमने उनको अंडरस्टैंड करना है और अगर डिजाइन ठीक हुए हैं तो हमने उनको टेस्ट भी करना है। क्लियर? अच्छा, एक और क्वेश्चन मुझे बताइए, एक होता है डिजाइन ऑफ कंट्रोल। आ, मुझे बताइए कि हम system, sale system, purchase system, कभी नाम सुना है आपने? तो सेल सिस्टम में अगर हमने कंट्रोल्स देखने हैं, पहले उस सिस्टम के अंदर जो एक्टिविटीज हो रही हैं उनको देखा जाएगा, फिर कंट्रोल को देखा जाएगा, ऐसा ही है ना। तो एक होता है सिस्टम, फिर उस सिस्टम के अंदर होते हैं डिजाइन ऑफ कंट्रोल, और फिर डिजाइन ऑफ कंट्रोल के बाद बारी आती है टेस्ट ऑफ कंट्रोल की। क्लियर? यानी सिस्टम, सेल सिस्टम के डिजाइन ऑफ कंट्रोल और टेस्ट ऑफ कंट्रोल अलग होंगे, परचेज सिस्टम के design of control, test of control अलग होंगे। ठीक? तो बहरहाल जो कंप्लीट हमारा बनता है ना कंसेप्ट होता है सिस्टम की एक्टिविटीज, डिस्क्राइब करो सिस्टम को, डिस्क्राइब करो उसके अंदर कंट्रोल को, और अगर कंट्रोल सही डिजाइन हुए हैं तो फिर उनको टेस्ट करो। लेकिन मैं ज्यादा फोकस कर रहा हूं दो टर्म्स के ऊपर, डिजाइन ऑफ कंट्रोल और टेस्ट ऑफ कंट्रोल। ये कंसेप्ट है I S A 315 हमें ये बताता है, रूटीन में यही चलता है।
लेकिन रूटीन के ऑडिट में बाज़ औक़ात एक ऐसी एक्सेप्शनल सिचुएशन सामने आती है जिसकी वजह से ये स्टैंडर्ड आया। अच्छा, पहली चीज रखें, ये दिखने में बज़ाहिर दो स्टैंडर्ड है, 402 और 3402, लेकिन असल में ये एक ही तस्वीर के दो रुख हैं। जैसे था ना स्टैंडर्ड ISA 510 versus 710, मिलते जुलते थे। कैसे मिलते जुलते थे?
रिपोर्टिंग को डील करता हूँ।
510 ओपनिंग बैलेंसेस की वेरिफिकेशन को डील करता है, और अगर इसमें कोई गड़बड़ आए ओपनिंग बैलेंस में या पिछले साल में कोई प्रॉब्लम आए तो उसका रिपोर्ट पे क्या इफेक्ट आएगा, ये 710 डील करता है यार। तो उसी तरह 402 ऑडिट प्रोसीजर्स को डील करता है, और इस 402 के साथ 3 भी लगा दे, 3402 ये उसकी रिपोर्टिंग इंप्लीकेशन को डील करता है। अभी हमें नहीं पता कि 402 3402 किसको डील कर रहे हैं, अभी तो मैंने बताया ही नहीं, अभी तो मैंने बताया, लेकिन फिर भी आपको फर्क पता होना चाहिए। 402 में क्या लिखा होगा, प्रोसीजर्स, 3402 में क्या होगा, रिपोर्ट। फिर से बोले, 402 में क्या होगा, प्रोसीजर, 3402 में क्या होगा, रिपोर्ट, 402 में प्रोसीजर, 3402 में रिपोर्ट। लिख लें, 402 प्रोसीजर, 3402 रिपोर्ट। अब आगे चलते हैं। अब इस स्टैंडर्ड का इंट्रोडक्शन मैं आपको देने लगा हूं। ये स्टैंडर्ड है कंडीशनल, 402 और 3402, अब दोनों को मैं कंबाइन कर रहा हूं, ठीक है। अभी जो आपको नोट्स दिए हैं शायद अलग अलग दिए हैं, लेकिन मैं नेक्स्ट सेशन से प्लान कर रहा हूं इनको एक ही चैप्टर, एक ही टॉपिक का हिस्सा बनाएंगे। 402, 3402 इंटर रिलेटेड ही अच्छे लगते हैं। 402, 3402 ये दोनों स्टैंडर्ड है कंडीशनल। जैसे स्टैंडर्ड कंडीशनल था 610, जैसे कंडीशनल था 620। 610 भी एक कंडीशनल स्टैंडर्ड था ना, कैसे कंडीशनल था? वो था using the work of internal auditor. अगर क्लाइंट का इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट है, उसको यूज कर रहे हैं आप, तो फिर 610 अप्लाई होगा, वरना नहीं होगा। 620 भी कंडीशनल था, कैसे एक्सपर्ट के वर्क को कैसे यूज करना है? अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करने में एक्सपर्ट का वर्क यूज हुआ है तो फिर 620 अप्लाई होगा, अगर एक्सपर्ट इन्वॉल्व नहीं है 620 अप्लाई नहीं होगा। 402, 3402 भी है क्या कि अगर हमारा क्लाइंट किसी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज करता है, हमारा क्लाइंट किसी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज करता है तो फिर 402, 3402 अप्लाई होगा, वरना अप्लाई नहीं होगा। पहली चीज जो स्पेसिफिकली 402, 3402 के हवाले से बताई, इसके स्कोप, इसकी एप्लीकेशन के हवाले से, वो क्या? अगर हमारा ऑडिट क्लाइंट जिसका ऑडिट कर रहे हैं हम, वो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज करता है, फिर 402, 3402 अप्लाई होगा, वरना अप्लाई नहीं होगा। अब यहां पे पूछिए कि सर ये सर्विस ऑर्गेनाइजेशन क्या है? पूछे सर्विस ऑर्गेनाइजेशन क्या है, यही पे कहानी है ना भाई। अगर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है तो 4023 अप्लाई, यस। अगर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन नहीं है तो नो एप्लीकेशन। तो इसका मतलब सबसे अहम चीज हमारे लिए ये डिसाइड करना है सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है क्या। अटेंटिव होकर अब समझिएगा, सुनिएगा। जिसने ये कंसेप्ट समझ लिया ना, स्टैंडर्ड फिर उसके बाद रीडिंग के काम रह जाता है। कंसेप्ट अहम है क्या। अब ये देखिए, ये देखिए, ये है हमारा क्लाइंट, ये ऑर्गेनाइजेशन कह लूं कि एंटिटी, कौन सा वर्ड यूज करूं? एंटिटी का वर्ड यूज करूं मैं, एक ही बात है। ये है एंटिटी, कौन सी एंटिटी जिसका हम Audit कर रहे हैं। ये हैं हम, हम कौन हैं? हम हैं इसके ऑडिटर, हम हैं इसके ऑडिटर। भाई यहां तक कंसेप्ट क्लियर। अच्छा, आप वैसे, अ, नॉर्मली बीबीए एमबीए वगैरह आपने नहीं किया होगा प्रोबेबली, मे, मे, मेरा ख्याल है, अंदाजा है। अगर कभी आपने बीबीए एमबीए किया हो तो उसमें आपको अंदाजा होगा कि असाइनमेंट्स मिलती हैं जिनके मार्क्स होते हैं, हम्म? और असाइनमेंट अहम है कि मार्क्स? मार्क्स अहम है, शाबाश। इसीलिए असाइनमेंट टाइम हो तो खुद कर ले, और नहीं टाइम तो क्या करें, परचेज कर लें। शाबाश, मुझे याद आ गया, वो मैट्रिक में साइंस की एक प्रैक्टिकल कॉपी होती थी, वो परचेज किया करते थे, वो आउटसोर्स कर दिया करते थे वो काम। हम्म? ये कहलाता है आउटसोर्सिंग, ठीक है। गोरों में ये अक्सर काम होता, वो होता है। हमारे इधर जो एशियन स्टूडेंट्स होते हैं उनको पैसों की जरूरत पड़ती रहती है, वो कहते हैं भाईजान असाइनमेंट करो पैसे लो। अब तो बहुत सी वेबसाइट्स भी ऐसी बन गई है। ये कहलाता है आउटसोर्सिंग। इसी तरह क्या हमारे कॉर्पोरेट वर्ल्ड में कंपनीज जो बिजनेस करती हैं, क्या उसमें आउटसोर्सिंग का कंसेप्ट है? हाँ, कंसेप्ट बिल्कुल है कि कंपनी क्या करती है। जैसे छोटी सी एग्जांपल देता हूं। अब ये देखिए, हम आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं ना, हमने, अ, जो रिकॉर्डिंग का काम है ये आउटसोर्स कर दिया। एक अ-, अलहदा से ऑर्गेनाइजेशन है, एंटिटी है, वो रिकॉर्डिंग का काम करती है। वरना हम, हम खुद भी ये काम कर सकते थे कि किसी को एम्प्लॉय रख लिया जाए और उसे रिकॉर्डिंग, लेकिन उसके लिए हमें खुद भी रिकॉर्डिंग सीखना पड़ती, फिर उसको सिखाना भी पड़ती और पूरा डिपार्टमेंट स्टैब्लिश करना पड़ता जो ये काम करता। लेकिन हमने ऐसा, हमने कहा क्या, हमने कहा चले दो चार परसेंट पैसे ज्यादा दे दिए जाए, लेकिन इस काम को आउटसोर्स कर दिया जाए। अब आउटसोर्सिंग के अपने प्लस माइनस है, मैं उसकी तरफ नहीं जा रहा। है? क्या आउटसोर्सिंग करने से स्पेशलाइज्ड सर्विसेज आपको मिलती हैं, आप अपने कोर बिजनेस के ऊपर फोकस कर रहे होते हैं वगैरह वगैरह। लेकिन ऑर्गेनाइजेशन आउटसोर्सिंग करती है, इसे एग्री करते हैं। अच्छा, आगे चलते हैं। कंपनीज कौन कौन सी सर्विसेज को आउटसोर्स कर सकती हैं? किसी भी सर्विस को, फॉर एग्जांपल आईटी डिपार्टमेंट की एक्टिविटीज को सब। इसके अलावा accounting and book keeping service को भी आउटसोर्स किया जा सकता है। ये कोड ऑफ एथिक्स में एग्जांपल पढ़ेंगे इसकी आप। अकाउंटिंग यानी accounting and book keeping services का मतलब क्या है कि हम कहेंगे सर जी हमने अपना अकाउंट्स डिपार्टमेंट नहीं बनाना, हाँ? आप ऐसा कीजिए, हम सारे दिन के बाद, अ, जितनी भी हमारा कैश रिसीव या पे हुआ होगा वो डिटेल आपको बता देंगे। आप खुद से, आ, हमारे बिहाफ पे आप जर्नल एंट्री पास कर दीजिएगा, उससे लेजर बनाइएगा, उससे ट्रायल बैलेंस और फिर income statement, balance sheet. Book keeping and accounting services को आउटसोर्स किया जा सकता है। ठीक, शायद आपने कभी कोई आर्टिकल में इस तरह की असाइनमेंट भी की हो। हाँ, ट्रेनिंग स्टूडेंट बैठे होते हैं, एंट्री पास कर देंगे, शाबाश शाबाश। अच्छा, आपने खुद भी है, चलिए। तो ये आउटसोर्सिंग का काम होता है।
क्लियर? अच्छा, इसमें यह ज़हन में रखिएगा कि आउटसोर्स करते हुए आप पूरे का पूरा फंक्शन भी आउटसोर्स कर सकते हैं, कुछ उसका पार्ट भी। जैसे हो सकता है आप सारी की सारी फाइनेंस बुक कीपिंग या अकाउंटिंग का काम आउटसोर्स कर दें, हो सकता है आप कहें नहीं भाई ऐसा करो सिर्फ सेल सिस्टम आउटसोर्स करते हैं, आप ऐसा करना कि सेल इनवाइस बना दिया करना, उसकी बेस के ऊपर, अ, सब्सिडरी लेजर में रिकॉर्ड कर दिया करना, उसकी बेस पे एजिंग बना दिया करना, और जो ओवरड्यू एजिंग रिपोर्ट से पता चलता है जो ओवरड्यू बैलेंसेज हैं उनको फॉलो करना, कलेक्शन करना उनसे, ये तुम्हारा काम है। दूसरी एग्जांपल, मे भी हम सारा अकाउंटिंग बुकिंग सर्विस आउटसोर्स करें, मे भी हम उसे कहें भाई सिर्फ पे रोल का काम आउटसोर्स करते हैं तुम्हें, ये बड़ा इसमें टैक्स की कैलकुलेशंस होती हैं और बड़ी कैलकुलेशंस होती हैं, तो ऐसा करना कि हम तुम्हें एम्प्लॉइज का डाटा दे दिया करेंगे, ओरिजिनेट डाटा हम करेंगे, ठीक है, डाटा दे दिया करेंगे, उसकी कैलकुलेशन सारी तुम कर लेना। हाँ, पेमेंट करने से पहले एहतियातन एक दफा हमें चेक करवा देना, हमें भी पता चलना किस किस एम्प्लॉय को कितनी पेमेंट कर रहे हो, ठीक है, एक दफा चेक कर, लेकिन बनाओगे तुम payroll, final approval final authorisation हम करेंगे। क्लियर? ये आउटसोर्सिंग का काम समझ आ गया आपको। कहानी अब यहीं से स्टार्ट होती है। क्या ऐसा पॉसिबल है कि हमारे क्लाइंट ने कुछ ना कुछ फंक्शन कंप्लीट अकाउंटिंग या बुक कीपिंग का, या कुछ फंक्शन जैसे पेरोल का, जैसे सेल सिस्टम का, इनवाइसिंग बिलिंग सिस्टम आउटसोर्स किया हो? क्या ये पॉसिबल है कि उसने आउटसोर्स किया हो? ये पॉसिबल है। इस एंटिटी ने, अब ज़हन में रखिएगा किसने आउटसोर्स किया है, ये है हम, हम ऑडिटर, हम, ये है हम, हम, हम है ये ऑडिटर, ये है क्लाइंट। आउटसोर्स किसने किया है? क्लाइंट, हमारे ऑडिट क्लाइंट ने। मतलब ये हुआ इसका कुछ ना कुछ सिस्टम यहां पे बन रहा होगा और कुछ ना कुछ सिस्टम इसने आउटसोर्स किया होगा, कुछ ना कुछ सिस्टम इसने क्या किया होगा, आउटसोर्स किया होगा। अब ये दूसरी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको आउटसोर्स किया, जिसने आउटसोर्स किया, और ये कौन है जिसको आउटसोर्स हुआ, जिसने आउटसोर्स किया ये कौन सी एंटिटी है, जिसने आउटसोर्स किया ये कौन सी एंटिटी है जिसको आउटसोर्स हुआ। अब इसका मतलब है दो एंटिटीज आ गई ना, तो फिर इनका नाम अलग-अलग होना चाहिए ताकि कंफ्यूजन ना, ना हो। इसको हम कहते हैं सर्विस एंटिटी। कौन सी एंटिटी सर बोलेगा, कौन सी एंटिटी? सर्विस, क्योंकि ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। और इसको कहते हैं यूजर एंटिटी। कौन सी बोले जरा, कौन सी एंटिटी? यूजर एंटिटी। क्यों? क्योंकि ये उसकी सर्विसेज को यूज कर रही है। अगर ये यूजर एंटिटी है तो इस ऑडिटर को क्या कहना चाहिए जो हम हैं? कौन सा ऑडिटर? यूजर का ऑडिटर, यूजर ऑडिटर। इसको क्या कहना चाहिए? हम कौन हैं? आइंदा से हम अपने आप को जब ये 402 3402 की जब कभी बात करेंगे, हम अपने आप को सिर्फ ऑडिटर नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे? User auditor. User auditor कौन है? जिसने यूजर एंटिटी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ऑडिट करना है।
डन जी। अच्छा, आ, हम ऑडिटर हैं तो क्या सर्विस एंटिटी का भी कोई ऑडिटर होगा? भाई सर्विस एंटिटी, अच्छा जरा गैस कीजिए, मैंने बताया नहीं, आपकी जजमेंट लेना चाह रहा हूं, उसका नाम क्या होगा? शाबाश, सर्विस ऑडिटर। भाई यहां तक बात समझ आ गई। अच्छा मुझे बताइए, आगे चलते हैं। यूजर एंटिटी ने जब, अ, आउटसोर्स किया होगा अपना कुछ फंक्शन कंप्लीटली या पार्टली, तो उसने, अ, सर्विस एंटिटी को कैसे सेलेक्ट किया होगा? कुछ मार्केट में कोटेशन वगैरह होंगी, कुछ सर्विस एंटिटी ने आके अपनी प्रोफाइल शेयर की होगी, प्रेजेंटेशन दी होगी, हमारा सिस्टम बहुत अच्छा, हमारे लोग बहुत अच्छे, हम डेडलाइन को मीट करते हैं, इस तरह की बातें की होगी, हम्म, सर्विस एंटिटी ने। ठीक है, इसके बाद सिलेक्शन की होगी, भाई सिलेक्शन हो गई। अच्छा सिलेक्शन हुई होगी तो जबानी कलामी हुई होगी कि कोई लिखत पढ़त हुई होगी? जहन में रखिएगा, एग्रीमेंट हुआ होगा। क्या हुआ होगा? एग्रीमेंट हुआ होगा। किस किस के दरमियान में एग्रीमेंट हुआ होगा? यूजर एंटिटी और सर्विस एंटिटी। पहली चीज मुझे बताइए, क्या एज ऑडिटर हमें उस एग्रीमेंट को पढ़ना चाहिए? उसमें लिखा होगा स्कोप ऑफ एक्टिविटी क्या है, क्या क्या काम आउटसोर्स करवाया है। हम फिर अंदाजा लगाएंगे ये जो काम आउटसोर्स करवाया हमारे ऑडिट के लिहाज से सिग्निफिकेंट है कि नहीं, ठीक है, और आपस में, अ, क्या टर्म्स एंड कंडीशन तय पाई है, वो सारी उस एग्रीमेंट में होंगे। चलिए ठीक है, अब हम है ये, अब ऑडिटिंग स्टैंडर्ड की एक लाइन आपके सामने रख रहा हूं, अगर आप उस, उसकी एप्लीकेशन, ट्रू एप्लीकेशन समझ आ गई ना, तो आपको सारा ये चार्ट, छोटा सा चार्ट भी समझ आ जाएगा और जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो भी। स्टैंडर्ड क्या कहता है? कहता है ऑडिटर के लिए लाजिम है, auditor is required to obtain understanding of entity and its internal control system. Auditor is required to obtain understanding of entity and internal control system. ये पहली लाइन। दूसरी line, if controls are strong, understanding से अगर पता चले, if controls are strong, auditor wants to rely on them, then auditor is also required to perform test of control. भाई ये बात समझ आई, अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ऑब्टेन करनी है, अगर कंट्रोल स्ट्रांग है रिलाई करना है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी करने हैं। अच्छा मुझे ये बताइए, फिर हमने इसके, हम बा-, हम गए, हम गए भागे भागे इसके बाद इसने कहा कि कैसे आना हुआ, हमने कहा भाई कैसे क्या, तेरे इंटरनल कंट्रोल को अंडरस्टैंड करने आए हैं और तेरे कंट्रोल को अगर स्ट्रांग हुए उनको टेस्ट करने आए हैं। इसने कहा 60% टेस्ट कर पाओगे, 40% नहीं कर पाओगे। 60% की अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी, 40% की नहीं मिलेगी। इसने ये क्यों कहा? क्योंकि 60% एक्टिविटीज यहां पे परफॉर्म हो रही हैं, 40% activities service organisation, service entity पे परफॉर्म हो रही है। क्लियर? सिर्फ एक सवाल का जवाब दीजिए, सारा स्टैंडर्ड इसी सवाल पे टिका है। अगर कुछ सर्विसेज आउटसोर्स्ड हैं, क्या हमें उन सर्विसेज की अंडरस्टैंडिंग और उनके कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग जो आउटसोर्स हैं ऑब्टेन करनी है या नहीं?
करनी है। शाबाश, हमारे स्कोप में शामिल हो गया ना, हमारे स्कोप में शामिल हो गया। आप नॉर्मल आदमी आगे आगे क्लाइंट के पास जाए, अपना स्टॉक काउंट कराओ, कहें सर 60% स्टॉक इधर है, 40% स्टॉक किसी और पार्टी के पास रखवाया है। समटाइम ऐसे होता है ना, और पार्टी के पास रखवाया है। क्या हम सिर्फ उस 60% स्टॉक पे एविडेंस ऑब्टेन करें कि वो जो 40% किसी और के पास पड़ा है उसकी भी अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन, उसको भी वेरीफाई करना है, उस पर भी एविडेंस ऑब्टेन करना है? बताइए जरा, 60 पे भी करना है, 40, 60 वाला तो नॉर्मल हो गया, ये जो 40 वाला है ना जो सर्विस एंटिटी के पास, ये स्टैंडर्ड इसको डिस्कस करता है। ये पूरे का पूरा स्टैंडर्ड एक सवाल के जवाब को डिस्कस करता है। क्या अगर क्लाइंट ने अपनी कुछ एक्टिविटीज आउटसोर्स की हो तो हमने उन आउटसोर्स एक्टिविटीज की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है, कैसे करेंगे? ये 402 इसका जवाब देता है और 3402। कोई आपसे पूछे 402 3402 किस चीज से रिलेट करते हैं, आपने क्या कहना है? ये रिलेट करते हैं अगर क्लाइंट ने अपना कुछ सिस्टम आउटसोर्स किया है सर्विस एंटिटी को, तो हमने सर्विस एंटिटी से रिलेटेड कंट्रोल्स को कैसे अंडरस्टैंड करना है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल कैसे करने हैं, उससे रिलेटेड है सारी डिस्कशन। स्कोप समझ आया आपको 402 3402 का? शाबाश शाबाश। ब-, बस इसके बाद हम आगे चलते हैं। आपने सिर्फ एक चीज ध्यान में रखिएगा, हल्का सा यहां पे बॉक्स बनाना है और इधर कर देना है क्वेश्चन मार्क। अभी एक ट्विस्ट है इसमें, एक करेक्टर अभी भी स्टोरी में है जिसे मैं अभी नहीं ला रहा, थोड़ी देर बाद लाऊंगा। फिलहाल बताइए ये चारों करेक्टर समझ आ गए आपको? अब आइंदा से मैं user auditor, service auditor, user entity, service entity बोलूं समझ आ जाएगा? सर्विस एंटिटी कौन, यूजर एंटिटी कौन, सर्विस ऑडिटर कौन, यूजर ऑडिटर कौन, क्लियर हो जाएगा। हम कौन? यूजर ऑडिटर। शाबाश शाबाश। स्टैंडर्ड देखिए स्टार्ट कहां से, देखिए टाइटल बता रहा है एंटिटी यूजिंग सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, यानी ये स्टैंडर्ड 402 34 किन पे अप्लाई होगा? उन एंटिटीज पे जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज कर रही हैं। किन पे अप्लाई होगा? उन एंटिटीज पे जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज कर रही हैं। पहली चीज सुन लें, कह रहा है if entity uses service organisation, if, if, अगर इफ नहीं है तो स्टैंडर्ड ही सारा इरेलीवेंट हो गया, लेकिन अगर इफ है, एंटिटी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज कर रही है, तो क्या करना है? ऑडिटर ने अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है नेचर और significance of services outsource. Nature का मतलब क्या सर, क्या आउटसोर्स किया है? सेल्स किया है कि परचेज, के पेरोल सिस्टम, के इन्वेंट्री सिस्टम, के इनवॉइसिंग एंड बिलिंग सिस्टम, कौन सा सिस्टम आउटसोर्स किया है? यह है नेचर। सिग्निफिकेंस कि जिस सिस्टम को आउटसोर्स किया है वो सिग्निफिकेंट है कि इनसिग्निफिकेंट है, ठीक है, क्योंकि आगे चल के आपको पता है कि सिग्निफिकेंस के लिहाज से हम प्रोसीजर की एक्सटेंट डिसाइड किया करते हैं। नेचर क्या आउटसोर्स किया, सिग्निफिकेंस कितना सिग्निफिकेंट है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट के हवाले से जिसको आउटसोर्स किया, ठीक है। कोई एग्जांपल बता दें किसको आउटसोर्स करना है, पेरोल सिस्टम को कर दें। फिर रिलेटेड कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है ओवर सर्विसेज।
अब यहाँ पे आप पूछे सर ये कौन से रिलेटेड कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन कर रहे हैं, जो यूजर ऑर्गेनाइजेशन में है या जो सर्विस ऑर्गेनाइजेशन में है? यूजर एंटिटी में कि सर्विस एंटिटी में? जवाब गलत है, जवाब गलत, यूजर एंटिटी पे। अब आप कहेंगे सर ये कैसे हो सकता है, एक्टिविटी इधर है, कंट्रोल्स भी इधर हैं, हैं भी, इधर कौन से कंट्रोल आ गए? याद रखें इधर फाइनल कंट्रोल्स इधर ही आते हैं। फाइनल, जैसे आपने वो कैफ लेवल पे पढ़ा होगा कि जब पे रोल प्रोसेस करते हैं ना तो उसमें हम बाज़ औक़ात रेंज टेस्ट लगाते हैं कि सैलरी टू लो या टू हाई ना हो जाए, ये एक कंट्रोल है, कैलकुलेशन करते हैं। हम टैक्स के रेट्स अपडेटेड यूज करते हैं, ये भी एक कंट्रोल है। हम देखते हैं एम्प्लॉय डुप्लीकेट तो नहीं है, बोगस एम्प्लॉइज तो नहीं है पेरोल शीट में, ये भी कंट्रोल है। ये सारे कंट्रोल सर्विस एंटिटी में ही अप्लाई हो रहे होंगे, ये बात बिल्कुल ठीक है। लेकिन क्या जब पेरोल बन जाती होगी, अप्रूवल सर्विस एंटिटी डायरेक्ट खुद कर देती होगी कि पेरोल को फाइनल अप्रूवल के लिए यूजर एंटिटी के पास भेजते होंगे, भेजते होंगे फाइनल। इस फाइनल अप्रूवल को कहते हैं कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स। क्या कहते हैं? कंप्लीमेंट्री, कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स, ठीक है, एडिशनल कंट्रोल, सप्लीमेंट्री कंट्रोल्स कहते हैं इसको। यानी 95% कंट्रोल्स तो उस फंक्शन के हवाले से इधर ही आ रहे होंगे, लेकिन कुछ ना कुछ कंट्रोल्स इधर भी तो होंगे। ऐसे थोड़ा ही है कि उनकी अप्रूवल। अब इन्होंने अगर invoicing and billing system outsource किया था, उन्होंने कहा सर बड़ा जोर लगाया, दो डेटर्स पैसे नहीं दे रहे, बाकी सबसे पैसे आ गए हैं, अब बताइए उनको राइट ऑफ कर दें। अब बताइए रिकॉर्डिंग इन्होंने करनी इनवाइसिंग डेटर्स की, इनवाइसिंग बिलिंग सिस्टम में एजिंग इन्होंने बनानी, सब्सिडी लेजर इन्होंने बनाना, फॉलो अप एक्शंस इन्होंने लेने, कलेक्शन इन्होंने करनी। लेकिन अगर कलेक्शन नहीं आई, राइट ऑफ भी ये कर दें, इनको तो पता ही नहीं होगा। भाई कुछ ना कुछ फाइनल कंट्रोल इनके पास भी होना चाहिए ना, कुछ ना कुछ। ये इन कंट्रोल्स को कहते हैं कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स, कंप्लीमेंट्री कंट्रोल। तो याद रखिए जो हमने स्टार्ट में मैंने आपसे कहा ना कि ऑडिटर ने सर्विस यूजर एंटिटी के पास जाके पूछना है, ए भाई कौन सी सर्विस आउटसोर्स की, कितनी सिग्निफिकेंस है, और फिर कंट्रोल्स। तो वो जिन कंट्रोल्स की बात हो रही है वो ये कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स हैं। वो फंक्शन इधर तो अभी हम आए नहीं, इधर तो इधर भी आएँगे, इधर भी कंट्रोल्स हैं, इन कंट्रोल्स के एविडेंस भी लेंगे, लेकिन अभी मैं इनकी तरफ नहीं आ रहा, अभी इसकी तरफ आ रहा। यानी फंक्शन आउटसोर्स करने के बाद भी, ठीक है, जैसे, आ, हम अगर बिल्कुल शुरू शुरू में जब ऑनलाइन सिस्टम आया ना, उसमें हम जो लेक्चर अपलोड करते हैं, स्टूडेंट कहते हैं सर बफरिंग बहुत होती है, बफरिंग बहुत होती है। हमने कहा यार बफरिंग कैसे हो सकती है, ठीक है। फिर बाद में पता चला कि हमारी जो ऑनलाइन की टीम थी वो रिकॉर्डिंग के लिए वैसा ही क्वालिटी रखती थी, अ, जो शादियों में होती थी, हाँ, शुरू शुरू में वो उसमें चार चार जीबी का एक एक लेक्चर भी बन जाता था। हमने कहा भाईजान स्टूडेंट को सिर्फ इतना पता होना चाहिए लिखा क्या हुआ है, ठीक है, बहुत ज्यादा है, और 1080 पे या इससे ज्यादा पिक्सल पे जाने की जरूरत नहीं है, 720 बेहतरीन है, पढ़ा पढ़ाया जाता है बिल्कुल, ठीक है। तो अब, अब मुझे ये बताइए फाइनल अप्रूवल के जो रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग आउटसोर्स कर दी, फाइनल अप्रूवल के कौन सा लेक्चर अपलोड होगा, ये तो अथॉरिटी हमारे पास होनी चाहिए ताकि हम देख लें। उसमें ऐसा तो नहीं कि लेक्चर के बाद पार्ट्स होते हैं, आगे पीछे पार्ट, पहले पार्ट बी है बाद में पार्ट ए, सारा कंसेप्ट ही हो गया, क्योंकि हमारे जो रिकॉर्डिंग वाले हैं इनको तो नहीं पता होगा ना कौन सा कंसेप्ट पहले आना है कौन सा कंसेप्ट बाद में, ठीक है। तो इसी तरह याद रखें हर वो एंटिटी जो आउटसोर्स करती है कुछ ना कुछ कंट्रोल्स अपने पास रखती है, उन्हें कहते हैं कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स, ठीक है। कुछ इनके अपने भी कंट्रोल्स होंगे कि टीचर दाएं तरफ जा रहा है कैमरा दाएं तरफ घुमाए, बाएं तरफ जा रहा है बाएं तरफ घुमाए, जब प्रोजेक्टर के ऊपर क्वेश्चन डिस्कशन करने हैं लाइट्स ऑफ हो जाए ताकि फोकस वगैरह वगैरह। लेकिन कुछ यूजर एंटिटी के भी कंट्रोल, एग्रीड। तो यहां पे हम क्या कर रहे हैं, अंडरस्टैंडिंग किसकी ऑब्टेन कर रहे हैं, उन कंट्रोल्स की जो उस सर्विस के ऊपर हैं, जो सर्विस आउटसोर्स की गई है, और ये कंट्रोल्स कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स। क्लियर जी, हमने अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन कर ले, क्लियर। अब आगे क्या करना है, उन्होंने कहा सर पेरोल सिस्टम आउटसोर्स किया है, हमने कहा ठीक है। अब यहां से क्वेश्चन, ये आई कैप ना इस स्टेटमेंट से क्वेश्चन बनाएगा। क्या क्वेश्चन बनाएगा, आई कैप कहेगा भाईजान आपने क्लाइंट का ऑडिट करने के लिए गए, वहां पे पता चला उन्होंने कुछ फंक्शन आउटसोर्स किए हैं। पहले नंबर पे बताइए क्या उन फंक्शन जो आउटसोर्स किए हैं उनकी अंडरस्टैंडिंग हमने ऑब्टेन करनी है, उनके कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी, पक्का है ना करनी है? कैसे करेंगे? आई कैप पहला सवाल पूछेगा कैसे करेंगे अंडरस्टैंडिंग। हम कहेंगे बहुत आसान, सबसे पहले यूजर एंटिटी से कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन होगी। यूजर एंटिटी भाई एक्टिविटी तो परफॉर्म हो रही है सर्विस एंटिटी में, यूजर एंटिटी से कैसे अंडरस्टैंडिंग मिलेगी कंट्रोल्स की? कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स, शाबाश। और बाज औकात ना, बाज औकात, अ, जब प्रोफाइल शेयर करते हैं ना, ये जो सर्विस एंटिटी होती है, तो उस प्रोफाइल में लिखा होता है कि हमारे कंट्रोल्स कितने अच्छे हैं। हम उस एग्रीमेंट को, उसकी प्रोफाइल को भी पढ़ के अंदाजा लगा सकते हैं कि सर्विस एंटिटी में भी जो कंट्रोल्स होंगे वो क्या होंगे। तो स्टेप नंबर 1, हमने कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है। और किन कंट्रोल्स की? जो कंप्लीमेंट्री है प्लस जो यूजर, जो, जो सर्विस एंटिटी ने अपने सर्विस प्रोवाइड करते हुए कंट्रोल्स इंप्लीमेंट किए उनकी। यानी जो सर्विस, अच्छा सर्विस एंटिटी को हम बना देते हैं नेपाल में। नेपाल में एक कंपनी है, वो हमारे क्लाइंट को accounting book keeping services provide कर रही है। तो अब चूंकि क्लाइंट की जनरल एंट्री कहां पास हो रही है? नेपाल में। लेजर कहां? नेपाल में। ट्रायल बैलेंस कहां? नेपाल में। अकाउंटिंग सर्विस सारी, तो हमें वहां पे जो अकाउंटिंग सर्विसेज परफॉर्म की जा रही है उनकी कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। स्टेप नंबर 1, अपने घर से शुरू करें। हाँ, पहले वो जो यूजर एंटिटी है उससे पूछ ले, सर आपके कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स क्या है, प्लस जो नेपाल में कंट्रोल्स बिल्ड कर रहे हैं क्या आपको कुछ अंदाजा है? कि सर, वो कहेंगे अंदाजा है सर, एग्रीमेंट हुआ था। क्लियर? फिर दूसरा तरीका क्या है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को कॉन्टैक्ट कर लें, फोन कर लें, ईमेल कर लें, जूम मीटिंग कर लें। सर हम अपने क्लाइंट का ऑडिट कर रहे हैं, पता चला कुछ काम आप करते हैं, तो हमें जरा बताइए आपके कंट्रोल स्ट्रांग है कि वीक है। क्योंकि अब जब हम फाइनेंशियल पे रोल को चेक कर रहे होंगे ना, तो हम क्लाइंट से नहीं पूछेंगे कि बताओ कंट्रोल, क्लाइंट को तो खुद नहीं पता होगा आपसे काम करवा रहा है, हम तो आपसे पूछेंगे। फिर कॉन्टैक्ट कर लें उससे। अच्छा, कॉन्टैक्ट करने में और विजिट करने में फर्क है। कॉन्टैक्ट फोन कर लो, ईमेल कर दो, ऑनलाइन मीटिंग कर लो। विजिट का मतलब क्या है? जाके मैं कर लो ताकि। और एक और काम क्या, कंपोनेंट ऑडिटर। नेपाल के लोकल ऑडिटर से कहो ए भाई इसकी अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करके हमें बता कंट्रोल स्ट्रांग है कि वीक है। इन चारों को अभी आगे नहीं जाना, इन चारों प्रोसीजर्स को गौर से पढ़े। फिर आपसे एक सवाल पूछना है मैंने, पहले गौर से पढ़ लीजिए इन चारों को। ये जी कंपोनेंट ऑडिटर ग्रुप के केस में आता है, कंपोनेंट ऑडिटर ग्रुप के अलावा भी आ सकता है। हाँ जी, जब भी आप किसी दूसरे ऑडिटर, क्योंकि 600 के दो हिस्से थे, एक ग्रुप से रिलेट करता था, एक कंपोनेंट। बाज़ औक़ात क्लाइंट का स्टॉक किसी दूर दराज लोकेशन पे बड़ा होता है, उधर भी तो कंपोनेंट ऑडिटर को एंगेज कर लेते। चारों प्रोसीजर पढ़ लिए। अच्छा मुझे बताइए, हमने अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ऑब्टेन करना है लाजमी, और अगर कंट्रोल स्ट्रांग हो तो टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी। अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल तो लाजमी है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल में और मे नॉट भी। ठीक है, सोच के बताइए। देख, अच्छा अच्छा ये ना, ये चार पांच प्रोसीजर है, एक दो तीन चार पांच। स्टैंडर्ड इनमें ना वर्ड यूज करता है और और का, एंड का नहीं। क्या वर्ड यूज करता है? और बल्कि इसे एग्जाम टिप सामने आ गई, और और का। एग्जाम में आई कैप ने ये टेस्ट किया हुआ है और फिर से टेस्ट कर सकता है, इसलिए अगली बात गौर से सुनिएगा। उसने कहा आपने सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स को अंडरस्टैंड करना है, उनकी ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस देखनी है, लेकिन इनमें प्रोसीजर नंबर थ्री नहीं हो सकता। बताओ क्या करें? मैंने देखा स्कोप लिमिटेशन हो गई, क्या मुझे पासिंग मार्क्स मिलेंगे? नहीं। क्यों? मैंने क्यों क्या गलत किया भाई? प्रोसीजर नंबर थ्री नहीं हो सकता, वन टू फोर फाइव तो हो सकता है, वो कर लो। और अगर कहे प्रोसीजर नंबर फोर और फाइव नहीं हो सकता तो वाकई कर लो। ये एग्जाम में रखिएगा, पांच प्रोसीजर है, हो सकता है आई कैप आपसे पूछे कि एक प्रोसीजर परफॉर्म नहीं हो सकता, बताओ। आई कैप आपको डॉज दे के स्कोप लिमिटेशन की तरफ जाएगा। आपने एक प्रोसीजर की वजह से स्कोप लिमिटेशन की तरफ नहीं जाना। आपके अगर एक नहीं हो सकता ना तो अल्टरनेटिव तो है, ये सारे अल्टरनेटिव से एविडेंस ले लेंगे। हाँ, अगर अल्टरनेटिव से भी एविडेंस नहीं मिलता फिर स्कोप लिमिटेशन है, फिर मानते हैं हम बात। भाई ये बात समझ आई। अच्छा, सवाल का जवाब जरा, सवाल सुनिए। आपने टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स पे अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है। किस पे? Test of operating effectiveness, sorry, आपने ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल्स के बारे में एविडेंस लेना है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल के बारे में एविडेंस लेना है।
क्या पहले और दूसरे प्रोसीजर से आपको एविडेंस मिल जाएगा? बताइए, यस के नो। क्या, क्या पहले और दूसरे, देखिए हमने दो काम करने हैं, understanding of control, test of control. इन दोनों कामों के लिए पांचों प्रोसीजर हैं। स्टैंडर्ड ने इसको अलग अलग नहीं किया हुआ। स्टैंडर्ड कहते हैं understanding of control, service organisation के कंट्रोल की अंडरस्टैंडिंग के लिए क्या प्रोसीजर, ये पांच। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के ऑपरेटिंग फैक्टर कंट्रोल टेस्ट करने के लिए क्या प्रोसीजर, यही पांच। लेकिन अगर आप थोड़ा सा सोचें ना तो ये जो ऊपर वाले दो है ना, ये नॉर्मली ये हल्के लेवल के प्रोसीजर है, ये अंडरस्टैंडिंग के लिए सूटेबल हैं, टेस्ट के लिए नहीं। टेस्ट के लिए आपको आगे भी जाना पड़ेगा। लेकिन बहरहाल ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, सिंपल कंसेप्ट ध्यान में रखें। क्या जब कभी आई कैब आपसे पूछेगा, ए भाई बताओ कि क्लाइंट आपका, अ, सर्विस एंटिटी को यूज कर रहा है, उसके कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग कैसे ऑब्टेन करोगे, आपने पांचों प्रोसीजर लिखने हैं। और अगर केस स्टडी के अंदर किसी एक प्रोसीजर को रूल आउट कर दे तो फिर क्या करना है, बाकी के चार लिखने। ये बात समझ आ गई। यूजर एंटिटी से अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करेंगे क्लियर, कॉन्टैक्ट करेंगे क्लियर, विजिट करेंगे सर्विस ऑर्गेनाइजेशन, खुद नेपाल चले जाएंगे clear, another writer Nepal clear. अब आगे सुनिए, पांचवा, पांचवें के लिए फिर दोबारा जाना पड़ेगा हमें उसी डायग्राम की तरफ, इस डायग्राम की तरफ। ये सर्विस एंटिटी सिर्फ इसी की बुक्स को डील कर रही होंगी ना, बाकी दुनिया में किसी और कंपनी को ये आउटसोर्स सर्विस प्रोवाइड नहीं कर रहे होंगे, ऐसा ही है, कर रहे होंगे पाकिस्तान में, इंडिया में, जापान, जहां जहां से लोग आके कहेंगे कहेंगे ठीक है पक्का। आज के दिन हमने कहा, हमने कहा हम तुम्हारे पास विजिट करने आ रहे हैं, सर्विस एंटिटी ने कहा तुम हो कौन, तुम्हें तो जानता ही नहीं मैं। हमने क्या कहा, हमने कहा यूजर एंटिटी के ऑडिटर हैं। हमने कहा यूजर एंटिटी के ऑडिटर हो तो उससे इंफॉर्मेशन लो, हमारे पास क्या करने आए हो। हमने कहा ये तो तुमने वही बात कर दी जो हमें नॉर्मल बैंक और नॉर्मल डेटर कहते हैं। नॉर्मल बैंक को कंफर्मेशन लेटर भेजे कि अब नॉर्मल बैंक ये कहता है, अब भाई तुम तो मेरे ऑडिटर ही नहीं हो, जिसके ऑडिटर उससे इंफॉर्मेशन मांगो, ये कहता है, ये तो नहीं कहता, हम इंफॉर्मेशन कंफर्म करके देता है, ऐसे ही है ना। और अगर वो ना कंफर्म करके दे रहा हो, हम क्लाइंट से कहते हैं भाई जरा इसको फोन लगाओ, डेटर को कंफर्मेशन लेटर सेंड करते हैं। क्या डेटर ये कहता है भाई तुझे तो मैं जानता ही नहीं हूं, तुम तो मेरे ऑडिटर ही नहीं हो, और वाकई हम डेटर के ऑडिटर तो नहीं है, हम तो क्लाइंट के ऑडिटर है। क्या डेटर हमें ये कहता है मैंने नहीं इंफॉर्मेशन देनी? ये कहता है कि अगर क्लाइंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन डेटर क्रेडिटर के पास है, लॉयर के पास है, टैक्स कंसल्टेंट के पास है, बैंकर्स के पास है, किसी थर्ड पार्टी के पास है, तो हम उससे अप्रोच करके एविडेंस ले सकते हैं कि नहीं ले सकते। उसी तरह बताइए, क्या कुछ इंफॉर्मेशन प्रोसेस हो रही है सर्विस एंटिटी पे, हम उस इंफॉर्मेशन के बारे में एविडेंस सर्विस एंटिटी से ले सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल ले सकते हैं। सर्विस एंटिटी ने कहा अच्छा भाई समझ आ गई, मैं अगर तुम्हें ना करूंगा ना तो तुम यूजर एंटिटी के थ्रू प्रेशराइज करवाओगे मुझे, ठीक है आ जाओ।
कॉन्टैक्ट करना है कॉन्टैक्ट करेंगे, विजिट करना है विजिट करेंगे, अनदर ऑडिटर को एंगेज करना है ऑडिटर को करेंगे। हमने एविडेंस ले लिया। अगले दिन इन्होंने कहा आज तो खूब सोएंगे क्योंकि एविडेंस लेने में बड़े सवाल जवाब हमने किए इस ऑडिटर को। अगले दिन किसी और ऑडिटर का फोन नहीं आ जाएगा इनको, क्योंकि उस और ऑडिटर, उस और कंपनी का और ऑडिटर जो दूसरी है उसको भी तो एविडेंस चाहिए। तीसरे दिन किसी और का नहीं फोन आ जाएगा। ये सर्विस एंटिटी फिर अपना काम नहीं करेगी, वो अपने क्लाइंट के ऑडिटर को एविडेंस ही देती रहेगी। भाई सर्विस एंटिटी की प्रॉब्लम समझ आई? इसलिए सर्विस एंटिटी क्या करती है, वो कहती है ठहर जाओ जरा, जि-, जितने भी, जी हाँ, जितने भी हमारे क्लाइंट हैं उन सब के ऑडिटर को एविडेंस चाहिए ना। मैं प्रॉब्लम समझ रहे हैं, देते हैं एविडेंस सबको अलग अलग नहीं, एक ही दफा। इन्होंने उसका यूनिक निंजा अप्रोच लगाई। निंजा अप्रोच किसने? सर्विस एंटिटी ने। क्या निंजा अप्रोच है? इन्होंने कहा ठहर जाओ, हम एक बंदे को अपॉइंट करते हैं ऑडिटर को, हम्म? उसको कहते हैं हम आप लोगों को हमारे कंट्रोल की अंडरस्टैंडिंग चाहिए ना, उसको कहते हैं तुम हमारा कंट्रोल अंडरस्टैंड करो। देखिए सर्विस एंटिटी ने सर्विस ऑडिटर को इंगेज किया, उसे कहा तुम हमारा इंटरनल कंट्रोल, नॉर्मली तो ऑडिटर को फाइनेंशियल स्टेटमेंट वेरीफाई करने के लिए इंगेज करते हैं ना, लेकिन यहां पे जहन में रखिएगा सर्विस एंटिटी ने सर्विस ऑडिटर को फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स वेरीफाई करने के लिए, इसके ऊपर ओपिनियन देने के लिए इंगेज नहीं किया। किस लिए इंगेज किया? इंटरनल कंट्रोल्स पे ओपिनियन देने के लिए। किस पे? और क्यों किया? ये इसकी अपनी चाहत नहीं थी सर्विस एंटिटी की कि मैं अपने कंट्रोल्स पे ओपिनियन दूं, ये यूजर ऑडिटर की जरूरत थी, इसलिए सर्विस एंटिटी ये काम। बात समझ आ रही है? सर्विस एंटिटी ने सर्विस ऑडिटर को एंगेज किया। दो सवाल है मेरे पास। पहला सवाल, किस लिए एंगेज किया? कि सर्विस ऑडिटर किस चीज पे ओपिनियन दे? कंट्रोल्स पे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे नहीं। अच्छा, किस लिए? सर्विस एंटिटी अपने कंट्रोल्स पे रिपोर्ट ले रही है, ओपिनियन ले रही है सर्विस ऑडिटर से, किस लिए? ताकि यूजर ऑडिटर को दी जाए, ये बार बार आके कॉन्टैक्ट ना करे, विजिट ना करे, अनदर ऑडिटर को ना भेजे, इसको हम खुद से ही इंफॉर्मेशन पहले तैयार करके दे दें। ये बात समझ आई? ये रिपोर्ट हमारे लिए बहुत अहम होने वाली है। सर्विस ऑडिटर ने सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स को चेक किया, अंडरस्टैंड किया और रिपोर्ट दे दी। रिपोर्ट दे दी। ये है रिपोर्ट। पांचवां स्टेप यही है, प्रोसीजर यही है कि अगर आप विजिट नहीं कर पाते, कॉन्टैक्ट नहीं कर पाते, अनदर ऑडिटर को भी इंगेज नहीं कर पाते, लेकिन सर्विस एंटिटी ने खुद से किसी ऑडिटर को इंगेज करके अपना सारा सिस्टम बता दिया और जो जो उसके ऊपर जरूरी थी वेरिफिकेशन करके ओपिनियन, वो रिपोर्ट दे दी, तो हमारा काम हो गया ना।
यहां पे हम खुद चेक कर रहे हैं। देखिए पहले तीन प्रोसीजर में हम सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग खुद ऑब्टेन कर रहे हैं। फोर्थ वाले प्रोसीजर में हम किसी और ऑडिटर को अपॉइंट करके कह रहे हैं हमें कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग दो। और फिफ्थ में ना हम कोई काम कर रहे हैं, ना हम किसी को कह रहे हैं कि काम करे, बल्कि सर्विस एंटिटी खुद से ऑडिटर अपॉइंट करके कंट्रोल्स के बारे में सारी रिपोर्ट हमें दे रही है। ठीक है भाई, क्लियर हो गई बात? इसमें हमें खुद काम करना पड़ा पहले तीन प्रोसीजर। फोर्थ में हम खुद घर बैठे हैं, पकी पकाई खीर हमें मिल गई। और फिफ्थ में जो सर्विस एंटिटी है वो खीर भी खुद पकाई उसने और चम्मच से हमें खिला भी खुद रही है, हम्म? रिपोर्ट भी खुद तैयार की और हमें भिजवा भी खुद रहे हैं। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है? तो बताइए पांचों प्रोसीजर में सबसे अच्छा प्रोसीजर आपको कौन सा लगा? रिपोर्ट वाला। लेकिन एग्जाम में सारे लिखने हैं, एग्जाम में हर एक प्रोसीजर का एक एक नंबर, आधा नंबर होगा, जितने भी लोकेशन। भाई बात समझ आ गई। अब यहां से सुनिए, जिंदगी इतनी आसान नहीं है। इस रिपोर्ट की दो टाइप्स हैं।
सर क्वेश्चन है उससे पहले।
हाँ क्वेश्चन एक मिनट है, यहां पे पहले चेक पॉइंट लगा लूं।
जी सर।
चलिए आगे इन भाईजान का जो भी क्वेश्चन हुआ ना उससे आपका कंसेप्ट नहीं हिलना चाहिए। पूछिए।
सर जैसे हम वो दूसरे ऑडिटर कंपोनेंट को इंटेग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी, बाकी चीजें चेक करते हैं, कैपेबिलिटी, तो इसकी भी चेक करेंगे पहले, फिर और रिपोर्ट में जाएंगे या नहीं?
शाबाश, इस सवाल का जवाब कौन देगा? इन्होंने कहा सर ठहर जाए, आ, आ, मुझे याद है six ten internal auditor, internal auditor के वर्क को यूज करने से पहले उसकी कंपिटेंस, उसकी सिस्टमेटिक डिसिप्लिन अप्रोच चेक करते थे। सिक्स ट्वेंटी भी याद है, एक्सपर्ट के वर्क को यूज करने से पहले कंपिटेंस कैपेबिलिटी ऑब्जेक्टिविटी चेक करते थे। सिक्स हंड्रेड भी याद है, कंपोनेंट ऑडिटर को इंगेज करने से पहले उसकी कंपिटेंस, उसकी इंडिपेंडेंस, रेगुलेटरी एनवायरनमेंट चेक करते थे। क्या यहां पे अगर हम ये ऑप्शन यूज करते हैं, ठीक, या फर्ज कीजिए ये ऑप्शन भी यूज करते हैं, ये भी तो वही बात होगी ना, ये ऑप्शन, तो क्या इन ऑडिटर्स की भी कंपिटेंस ऑब्जेक्टिविटी चेक करनी चाहिए कि नहीं? बताइए। ये भाई जो चेक करनी चाहिए, फोन पे चेक कर लेनी चाहिए। कहां? फोर्थ, हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक ठीक है ठीक, इवेल्युएट करनी चाहिए। स्टैंडर्ड का असूल ये है कि भाई जब कभी किसी भी प्रोफेशनल को यूज करना है ना, उसको भी इवेल्युएट करना, उसके वर्क को भी। तो ना सिर्फ ये कि हमने इनको इवेल्युएट करना है, बल्कि इनकी रिपोर्ट को भी देखना है। इसीलिए यहां पे ये देखिए क्या लिखा हुआ, if report of service auditor is used, if report of service auditor, बाद में करा था सवाल पूछा भी करा, सर्विस ऑडिटर इज यूज्ड, कहता है रिपोर्ट के ऊपर तो ये प्रोसीजर हो जाएंगे ना, रिपोर्ट के ऊपर तो ये प्रोसीजर हो जाएंगे ना, ये उस सर्विस ऑडिटर पे क्या प्रोसीजर होंगे?
सर्विस ऑडिटर की रिपोर्ट को यूज कर रहे हैं तो बाय प्रिंसिपल, असूल के मुताबिक हमें सर्विस ऑडिटर को भी चेक करना है, उसकी रिपोर्ट को भी चेक करना है। रिपोर्ट को भी डिस्कस नहीं कर रहा, थोड़ी देर में करता हूं, लेकिन यहां पे देखिए service auditor evaluate competence and independence, किसकी? Service auditor. Evaluate regulatory environment and adequacy of standards. Regulatory environment सही है कि नहीं, स्टैंडर्ड अच्छे हैं कि नहीं, quality control policy and procedure adopt किए हैं कि नहीं, ठीक है। जैसे हमारे ऊपर क्वालिटी कंट्रोल के स्टैंडर्ड अप्लाई होते हैं ना, हमारा काम क्वालिटी वाला होना चाहिए ना, I S Q C, I S Q C one, I S Q C international standard on quality control. जैसे I S A two twenty, I S A two twenty, ये भी क्वालिटी कंट्रोल का स्टैंडर्ड है, ये ले। जैसे रिव्यू के ऊपर दो स्टैंडर्ड है ना, 2400 और 2410, उसी तरह क्वालिटी कंट्रोल्स के ऊपर भी दो स्टैंडर्ड हैं जो हमें बताते हैं कि कैसे काम करेंगे तो क्वालिटी वाला होगा। एक I S Q C one और एक I S A 220। तो हमने देखना है क्या जिस तरह हमारे ऊपर क्वालिटी के हवाले से स्टैंडर्ड्स अप्लाई होते हैं, एडिक्वेटली स्टैंडर्ड्स सर्विस ऑडिटर पे भी अप्लाई होते हैं कि नहीं, हमारे ऊपर लीगल रिक्वायरमेंट्स अप्लाई होते हैं उसके ऊपर भी पूरी करता है कि नहीं करता, वायलेशन तो नहीं करता उनकी। तो भाई सवाल का जवाब मिल गया कि यस, सर्विस ऑडिटर की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करते हैं, कंपिटेंस इवैल्यूएट करते हैं, इंडिपेंडेंस देखते हैं, रेगुलेटरी एनवायरनमेंट किसमें ऑपरेट करता है वो देख। क्लियर? ठीक है। अब बताइए कीनिया का सर्विस ऑडिटर हुआ तो रिपोर्ट पे रिलाई कर लेंगे? हैं? रिपोर्ट पे रिलाई कर लेंगे? उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हम रिलाई नहीं करते, सर्विस ऑडिटर के कैसे रिलाई करें? नहीं करें, क्या कर लेंगे? नहीं करेंगे ना, पक्का। क्यों नहीं करेंगे? रेगुलेटरी एनवायरनमेंट हो सकता है वीक हो, काम करने के स्टैंडर्ड तरीकाकार हो सकता है वीक हो, हो सकता है इतने कॉम्पिटेंट ना हो, वगैरह वगैरह। क्लियर जी? और कोई क्वेश्चन? चलिए अब आते हैं हम इन पांच पर। एग्जाम में तो सारे प्रोसीजर एक बराबर है, प्रैक्टिस के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे अहम और आपके फेवरेट प्रोसीजर की तरफ, जो कौन सा है? रिपोर्ट, सर्विस ऑडिटर की रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में ओपिनियन दिया होगा क्या सर्विस ऑडिटर ने? मुझे सिर्फ दो सवालों का जवाब दे दें तो मुझे तसल्ली हो जाएगी अभी तक जो कुछ आपने पढ़ा ठीक पढ़ा। ये जो रिपोर्ट है इसका सब्जेक्ट मैटर क्या होगा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या कंट्रोल्स? शाबाश। दूसरी चीज, ये कंट्रोल्स किस एंटिटी के हैं, यूजर एंटिटी के के सर्विस एंटिटी के? शाबाश, सर्विस एंटिटी। यूजर एंटिटी के तो हम खुद कर लेंगे, यूजर एंटिटी के तो हम खुद कर लेंगे, ये तो सर्विस एंटिटी के। क्लियर जी? यहां पे थोड़ी देर के लिए लगाते हैं चेक मार्क, यहीं से रिपोर्ट से अब आगे सारी रिपोर्ट की डिस्कशन करनी है मैंने, आगे लेके चलेंगे लेकिन नमाज की ब्रेक के बाद। ठीक है जी, ब्रेक कर लेते हैं थोड़ी छोटी सी, इसके बाद इंशाल्लाह हम आगे लेक्चर को लेके चलेंगे। पॉज कीजिएगा।
जी चलिए <clears throat> start करते हैं अब लेक्चर को जहां से छोड़ा था। रिपोर्ट तक हम पहुंच गए थे <clears throat> कि हम रिपोर्ट हासिल करेंगे सर्विस ऑडिटर की। इस रिपोर्ट में सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स के बारे में लिखा होगा, उनके कंट्रोल्स के बारे में ओपिनियन हो। एग्रीड? अच्छा, अब यहां पे थोड़ी देर के लिए रुक के एक दफा फिर से <clears throat> normal Audit की तरफ चलते हैं। कंट्रोल्स के हवाले से नॉर्मल Audit में हमारा मकसद एक होता है कि दो, आपने ये बताना है। क्या नॉर्मल Audit में हम जब कंट्रोल्स <clears throat> के ऊपर डिस्कशन करते हैं, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी कंट्रोल्स के हवाले से सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल की होती है या कि अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल तो ऑब्टेन करना ही है? अगर कंट्रोल स्ट्रांग हो तो टेस्ट ऑफ कंट्रोल की भी। <clears throat> क्या करना होता है ऑडिटर ने कंट्रोल्स के हवाले से? क्या सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल या टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी, अगर कंट्रोल स्ट्रांग है? दोनों। किसी Audit में हम समटाइम सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ऑब्टेन करते हैं और टेस्ट ऑफ कंट्रोल नहीं करते, क्योंकि हो सकता है कंट्रोल वीक हो, हमने रिलाई ना करना। और किसी Audit में हम अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल भी ऑब्टेन करते हैं और अगर कंट्रोल स्ट्रांग हो टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी परफॉर्म करते हैं। तो मुझे बताइए, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑब्जेक्टिव है या टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी हो सकता है ऑब्जेक्टिव हो? दोनों। तो अगर ऑब्जेक्टिव अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल है तो ऑडिटर को जो एविडेंस मिलना चाहिए वो सिर्फ कंट्रोल्स के डिजाइन इंप्लीमेंटेशन के बारे में मिलना चाहिए। और अगर ऑब्जेक्टिव टेस्ट ऑफ कंट्रोल है तो ऑडिटर को सिस्टम की कंट्रोल्स के ऊपर तो एविडेंस मिलना चाहिए, साथ ही साथ ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल पे भी एविडेंस मिलना चाहिए। एग्री करते हैं? फिर से सुनिए, कंट्रोल के हवाले से ऑडिटर के दो ऑब्जेक्टिव हो सकते हैं, या तो सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ऑब्टेन करना है या अंडरस्टैंडिंग के साथ टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी करना है। अगर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल तो हमारा एविडेंस जो हमें चाहिए वो सिर्फ सिस्टम के डिजाइन और उसकी इंप्लीमेंटेशन के ऊपर चाहिए एविडेंस। और अगर टेस्ट ऑफ कंट्रोल भी करना है हमने तो हमें ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल पर भी एविडेंस चाहिए। एग्रीड? यही कंसेप्ट यहां पे अप्लाई होता है कि हमें सर्विस ऑडिटर से जो रिपोर्ट चाहिए, क्या हमें सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल्स की रिपोर्ट चाहिए या कि टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स की भी रिपोर्ट चाहिए? हम्म? ये डिपेंड करता है ऑडिटर के ऑब्जेक्टिव के ऊपर। अगर ऑडिटर का मकसद है कि उसने एविडेंस ऑब्टेन करना है, ऑडिटर मीन यूजर ऑडिटर, अगर यूजर ऑडिटर का मकसद है कि उसने सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ऑब्टेन करनी है, टेस्ट ऑफ कंट्रोल नहीं, तो जो रिपोर्ट मिलेगी वो उसे कहेंगे टाइप वन रिपोर्ट। और अगर ऑडिटर को अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल के साथ साथ ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल पर भी एविडेंस चाहिए तो जो रिपोर्ट चाहिए उसे कहते हैं टाइप टू रिपोर्ट। यानी अब मुझे बताइए, अगर यूजर ऑडिटर ये चाहता है कि उसे सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स की सिर्फ अंडरस्टैंडिंग मिल जाए तो वो कौन सी रिपोर्ट मांगेगा?
और अगर वो चाहता है उसे अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल के साथ साथ तो ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल्स पे भी एविडेंस चाहिए, फिर कौन सी रिपोर्ट मांगेगा? टाइप 2 रिपोर्ट। तो जहन में रखिएगा, जो सर्विस ऑडिटर सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स पे रिपोर्ट देता है ना, वो दो तरह की रिपोर्ट होती है, एक टाइप 1, एक टाइप 2। टाइप 1 रिपोर्ट जो कौन देता है? सर्विस ऑडिटर। किस चीज पे? सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स पे। जो टाइप 1 रिपोर्ट होगी ना, उसमें सिर्फ लिखा जाएगा सिस्टम। सिस्टम क्या है? जैसे पेरोल का सिस्टम आउटसोर्स किया है, एक्टिविटीज क्या होती हैं, और इस सिस्टम में कंट्रोल्स कौन कौन से, description of system and design of control. Type 1 report में क्या होगा, किस चीज पे ओपिनियन होगा? Description of system, design of control. और टाइप 2 में किन चीजों पे ओपिनियन होगा? दो नहीं तीन। किस किस पे? डिस्क्रिप्शन ऑफ सिस्टम पे भी, डिजाइन ऑफ कंट्रोल पे भी, और ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल्स पे भी। बात समझ आ रही? तो जो सर्विस ऑडिटर रिपोर्ट दे रहा है कितनी किस्म की है? दो किस्म। कौन कौन सी? टाइप 1, टाइप 2। फर्क क्या है दोनों में? टाइप 1 रिपोर्ट में सिर्फ सिस्टम को डिस्क्राइब किया जाता है, description of system and design of control. और टाइप 2 में किन चीजों पे ओपिनियन होता है? तीन, description of system, design of control, operating effectiveness of control. दोनों में फर्क समझ आ गया? अच्छा, तो जरा मुझे बताइए एक सवाल, उसके बाद आगे चलते हैं। आप ऑडिटर हैं कंपनी के, उसने अपनी कुछ सर्विसेज आउटसोर्स की है, आपका मकसद है कि इस आउटसोर्स फंक्शंस के पे कंट्रोल्स की भी अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है और टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स का भी एविडेंस ऑब्टेन करना है। कौन सी रिपोर्ट चाहिए आपको? टाइप 2। और अगर आपने सिर्फ कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है, टाइप 1 या टाइप 2 भी चल सकता है। अगर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल चाहिए, डिजाइन ऑफ कंट्रोल चाहिए तो टाइप 1 टाइप 2 दोनों चल सकती है। लेकिन अगर ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस कंट्रोल्स पे एविडेंस चाहिए, टाइप 1 और टाइप 2 समझ आ गया। तो मुझे बताइए ये पांच प्रोसीजर किस चीज के थे? और जब हमारा क्लाइंट कोई सर्विसेज आउटसोर्स कर रहा हो, हमने उस आउटसोर्स फंक्शन के ऊपर भी कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करनी है। वो अंडरस्टैंडिंग ऑब्टेन करने के लिए पांच प्रोसीजर है। सबसे अहम प्रोसीजर क्या है? रिपोर्ट। किसकी? सर्विस ऑडिटर की। और ये रिपोर्ट कितनी किस्म की हो सकती है? दो, टाइप 1 और टाइप टाइप 1 टाइप 2 में फर्क समझ आ गया क्या है? टाइप 1 में दो ओपिनियंस होते हैं, किस किस चीज के ऊपर? Description of system, design of control. और टाइप 2 रिपोर्ट में तीन ओपिनियन होते हैं, description of system, design of control और ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल। ये कंसेप्ट जहन में रखिएगा। अब सुनिए, अगर एग्जाम में वो कह दे, पहले अगर वो कह दे कि आप सर्विस एंटिटी के कंट्रोल्स की अंडरस्टैंडिंग कैसे ऑब्टेन करेंगे? आपने सारे प्रोसीजर लिखने हैं। और अगर वो किसी एक प्रोसीजर के बारे में कह दे कि ये परफॉर्म नहीं कर सकते तो आप क्या करेंगे? बाकी कर। और अगर वो कह दे कि आपने ये प्रोसीजर परफॉर्म किए, आपको जो यूजर एंटिटी है, जो यूजर एंटिटी है उसकी तरफ से या सर्विस एंटिटी की तरफ से टाइप वन रिपोर्ट दे दी गई, तो क्या आप आंखें बंद करके एतबार कर लेंगे? जैसे मुझे बताइए, जब क्लाइंट रीवैल्यूएशन करता है, हमारे सामने एक्सपर्ट की वैल्यूएशन रिपोर्ट रख देता है, आंखें बंद करके एतबार कर लेते हैं? नहीं। उसी तरह हमारे सामने जब सर्विस ऑडिटर की रिपोर्ट आए, चाहे टाइप वन हो चाहे टाइप टू हो, आंखें बंद करके एतबार कर लेना चाहिए? नहीं, उसको भी वैल्यूएट करना चाहिए, रिपोर्ट को भी वैल्यूएट करना चाहिए। सर्विस ऑडिटर को वैल्यूएट करने के लिए क्या प्रोसीजर है, ये दो डिस्कस हो गए। रिपोर्ट को कैसे वैल्यूएट करेंगे, ये डिपेंड करता है टाइप वन की रिपोर्ट है कि टाइप टू की रिपोर्ट। टाइप वन की रिपोर्ट है तो आपके प्रोसीजर ये होंगे, टाइप टू की रिपोर्ट है प्रोसीजर ये है, ठीक है। टाइप वन की रिपोर्ट है ना, तो आपने एविडेंस ऑब्टेन करना है सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल पे। टाइप टू की रिपोर्ट है तो आपने एविडेंस ऑब्टेन करना है अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल्स में भी। भाई लिंक समझ आ रहा है ना आपको? ये समझ लीजिए इसी के आगे प्रोसीजर है। अगर मेरे पास जगह होती ना तो मैं ये वाले प्रोसीजर इस टाइप वन के नीचे लिख देता कि भाई ये रिपोर्ट है, इसको वेरीफाई करने के लिए ये प्रोसीजर, ये रिपोर्ट है, इसको वेरीफाई करने के लिए ये प्रोसीजर, लेकिन जगह कम, आगे लिख दिया। टाइप वन की रिपोर्ट आपके सामने आ गई, क्या कैसे वेरीफाई करेंगे इसको, कैसे एविडेंस ऑब्टेन करेंगे? स्टेप नंबर वन उसको रीड कर लो, देखो डेट अप्रोप्रिएट है कि नहीं, डेट अप्रोप्रिएट है कि नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं वही हिसाब हो जाए हमारे साथ जो कंपोनेंट, जो कंपोनेंट वाले केस में हुआ था, याद है? हाँ, किसी और पीरियड की हम ऑडिट कर रहे हो किसी और पीरियड का, और जो रिपोर्ट है किसी और पीरियड की हो, वैसे हो सकता है कि नहीं? भाई देखिए ना, देखिए ना, ये था हमारा यूजर एंटिटी। अब ये जल्दी जल्दी लिख रहा हूं मैं, ये है यूजर ऑडिटर, ये है सर्विस एंटिटी, ये है सर्विस ऑडिटर। हमें इसके ऑडिट के दौरान में कुछ एक्टिविटी यहां पे परफॉर्म हो रही थी, इसीलिए हमें रिपोर्ट की जरूरत पड़ी। क्या ये लाजमी है कि जो इसका ईयर एंड हो वही इसका भी ईयर एंड हो? लाजमी तो नहीं है ना। क्या ये लाजमी है कि जिस पीरियड की रिपोर्ट ऑडिट कर रहे हैं रिपोर्ट उसी पीरियड की हो? हो सकता है रिपोर्ट आगे पीछे हो जाए। अगर हम ईयर एंड ऑडिट कर रहे हैं इकतीस दिसंबर का, इसका हो सकता है तीस जून का ईयर एंड हो, तो इसका मतलब जो रिपोर्ट मिलेगी छह महीने तो हमारे कवर कर रही है, अगले छह महीने कवर नहीं कर रही। तो सबसे पहली चीज जो हमें देखनी है ना वो ये कि डेट कौन सी है, किस डेट के ऊपर वो हमें रिपोर्ट दे रहे हैं, ठीक है।
जैसे ये रिपोर्ट होते हैं तीस, तीस जून के, तो, तो रिपोर्ट होगी तीस जून के ऊपर, इसका मतलब है तीस जून तक तो हमें एविडेंस मिल गया, तीस जून के बाद का एविडेंस वो हमें फिर लहदा से हासिल करना पड़ेगा। ये बात समझ आई? ये समझ आ रही है बात? ये इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस है, ये तीस जून दो हज़ार तेईस है। तो चलो रिपोर्ट मिल गई, एविडेंस मिल गया हमें सिस्टम के कंट्रोल्स के बारे में, लेकिन कितने अरसे का मिला? छह महीनों। छह महीनों का बाद में देखना, फिर उसमें हम, अच्छा उसमें फिर हम थोड़ा, अ, जुगाड़ भी लगा लेते हैं। हम देख रहे हैं, हम कहते हैं अच्छा छह महीनों का एविडेंस मिल गया, अब जुलाई से दिसंबर का एविडेंस चाहिए। भाई आपका सिस्टम कोई चेंज तो नहीं हुआ, कोई नया एम्प्लॉय तो नहीं आया, कोई पुराना एम्प्लॉय छोड़ के तो नहीं गया, कोई एक्टिविटीज चेंज तो नहीं हुई। अगर कुछ चेंज नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या है? <laughs> वही एक्स्ट्रा, अपनी असेसमेंट को एक्सटेंड कर रहे हैं, अगले छह महीनों में भी सेम सिस्टम है, तसल्ली मिल जाएगी। चेंज हुआ वो सिस्टम तो फिर हमें उस सिस्टम को अंडरस्टैंड करके लालच से वैल्यूएट करना। तो ये डेट की अहमियत समझ आई आपको क्या है? फिर वैल्यूएट करना है। अच्छा, कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स, कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स को भी तो वैल्यूएट करना है, वो भी तो उसी फंक्शन का हिस्सा है। और हमें वैल्यूएट करना है evidence provided by report is appropriate. ये पता कैसे पता चलता है? रीड करके, रीड करके क्या सिस्टम को सही तरीके से डिस्क्राइब किया गया है और जो सिस्टम में एक्टिविटीज है उसके लिहाज से कंट्रोल को डिजाइन किया गया है। ये जब आप रिपोर्ट का फॉर्मेट पढ़ेंगे ना, जो कि अभी पढ़ेंगे हम, उसमें आप देखेंगे कि सिस्टम की एक्टिविटीज भी लिखी होती हैं, कंट्रोल्स भी लिखे होते हैं, जिसके ऊपर ऑडिटर ओपिनियन देना होता है। जिस तरह हमारी, अ, ऑडिट फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और ऑडिट रिपोर्ट होती है ना, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के साथ ऑडिट रिपोर्ट जुड़ती है। उसी तरह अगर सब्जेक्ट मैटर कंट्रोल हो तो आपका क्या ख्याल है कि सिर्फ ऑडिट रिपोर्ट एक सफे की हुआ करेगी कि उसके साथ दो तीन पेजेस लगे होंगे जिनमें वो कंट्रोल्स बताए गए होंगे जिनके ऊपर रिपोर्ट है। ठीक है, अगर सब्जेक्ट मैटर फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो ऑडिट रिपोर्ट के साथ अटैच होती है। अगर सब्जेक्ट मैटर कंट्रोल्स होंगे वो भी ऑडिट सर्विस ऑडिट की रिपोर्ट के साथ अटैच होंगे ना, तो हम वो पढ़ लेते हैं कि क्या सिस्टम है, क्या कंट्रोल्स हैं। ठीक है, यही प्रोसीजर तकरीबन टाइप टू रिपोर्ट के भी है, सिर्फ एक फर्क के साथ। टाइप टू रिपोर्ट में भी हम यही देखते हैं डेट और पीरियड अप्रोप्रिएट है कि नहीं। टाइप टू में भी हम कंप्लीमेंट्री कंट्रोल्स को देखते हैं, वैल्यूएट करते हैं। हाँ, फर्क क्या है? अब की बार सिर्फ अंडरस्टैंड नहीं करना, टेस्ट भी करना। ठीक है, और यहाँ पे भी आ, जब हमने देखा था रिपोर्ट अप्रोप्रिएट है कि नहीं, एविडेंस अप्रोप्रिएट है कि नहीं, यहाँ पे उस एविडेंस में हम सिर्फ ये देखते हैं सिस्टम को सही डिस्क्राइब किया है कि नहीं, डिजाइन कंट्रोल सही हुए हैं कि नहीं। जबकि यहाँ पे हमने देखना है एविडेंस वैल्यूएट करते हुए सिस्टम सही डिजाइन हुआ कि नहीं, कंट्रोल सही डिजाइन हुए कि नहीं, सिस्टम डिस्क्राइब हुआ कि नहीं, कंट्रोल डिजाइन हुए कि नहीं, और टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स भी परफॉर्म सही हुए कि नहीं।
तो यहां पे एविडेंस में हमने सिर्फ दो चीजों को देखना है, जबकि इस रिपोर्ट में जब एविडेंस देखना है हमने तो तीन चीजें देखनी है। कौन कौन सी भला? Description of system, design of control, test of control. कुछ समझ आता है जी? ठीक है जी। ये पहला और तीसरा, ये, ये दोनों प्रोसीजर ना रिपोर्ट को पढ़ने से पूरे होंगे। ये वाला प्रोसीजर तो हम अलग से परफॉर्म कर लेते हैं। यहां पे भी पहला और तीसरा, ये दोनों प्रोसीजर रिपोर्ट को पढ़ने से पता चलेंगे कि कंट्रोल सही डिजाइन हुए कि नहीं, टेस्ट ऑफ कंट्रोल अप्रोप्रिएट थे कि नहीं। क्लियर? तो अभी तक आपको पता चल गया कि सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के सिस्टम पे एविडेंस ऑब्टेन करने के लिए हमारे पास क्या प्रोसीजर है? पांच। उनमें से अगर कोई एक प्रोसीजर एग्जाम में तीन तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है अभी तक जो हमने पढ़ा। पहला, वो कहेगा कि आपने सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रोल्स पे एविडेंस ऑब्टेन करना है, क्या तरीके हैं? पांच। दूसरा, वो कहेगा कि एक तरीका नहीं हो सकता, अब क्या करें? बाकी के दूसरा। तीसरा तरीका, वो कहेगा टाइप वन रिपोर्ट आपके सामने है या टाइप टू रिपोर्ट आपके सामने है, क्या प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे एविडेंस ऑब्टेन करने के लिए, वो ये बता दी। ठीक है। अच्छा, इसमें इनके साथ ये बताना ना भूल जाइएगा क्योंकि ये भी इसी कंसेप्ट का हिस्सा है। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट। अच्छा, आपको याद है ये तकरीबन हमारा मेन कंसेप्ट कंप्लीट हो गया। आपको याद है यहां पे मैंने एक क्वेश्चन मार्क करवाया था। अब सुनिए वो कंसेप्ट, क्या ऐसा पॉसिबल है यूजर एंटिटी कहे कि हमारी कुछ फंक्शंस आप आउटसोर्स करो, आउटसोर्स कर दिए, सर्विस एंटिटी परफॉर्म करें, कर सकते हैं। क्या ऐसा पॉसिबल है कि सर्विस एंटिटी कहे हमारे बहुत से क्लाइंट हैं, हम हर सेक्टर के लिए अलग अलग टीम रखते हैं, बैंकिंग सेक्टर का काम होगा वो अलग टीम करेगी, टेक्सटाइल सेक्टर का काम होगा अलग टीम करेगी, इंश्योरेंस सेक्टर का काम होगा अलग टीम करेगी। हो सकता है? यानी क्या ऐसा हो सकता है कि सर्विस एंटिटी ने आगे फर्दर अपना काम आउटसोर्स किया हो? है ना अजीब कंसेप्ट। वो लॉ में कंसेप्ट पढ़ा होगा आपने, सब्सिडरी की सब्सिडरी भी सब्सिडरी होती है, है? सब सब्सिडरी। उसी तरह याद रखिएगा, सर्विस एंटिटी की सर्विस एंटिटी भी सब सर्विस एंटिटी होती है। भाई ये क्लियर? सर्विस एंटिटी की सर्विस एंटिटी हो सकती है, हो सकती है। उसे हम क्या बोलेंगे? Sub service entity, sub service entity. Clear? अब सवाल यह है, अगर इसका काम आउटसोर्स हुआ इधर, हमें इसके सिस्टम को अंडरस्टैंड करना चाहिए, और अगर कुछ काम इसने आगे फर्दर आउटसोर्स कर दिया तो सब सर्विस एंटिटी के सिस्टम को अंडरस्टैंड करना चाहिए कि नहीं? बोले पक्का करना चाहिए, एग्जैक्टली करना चाहिए। अब हमने करना है कि नहीं, it depends, it depends, ये आपकी किस्मत है। अब गौर से सुनिएगा, अगर तो सर्विस एंटिटी के सर्विस ऑडिटर ने सर्विस एंटिटी के सिस्टम पे जो रिपोर्ट दी है, चाहे टाइप 1 चाहे टाइप 2, फिर से सुने, सर्विस एंटिटी के सर्विस ऑडिटर ने सर्विस एंटिटी के सिस्टम पे जो रिपोर्ट दी है, अगर उसमें सब सर्विस एंटिटी की एक्टिविटीज कवर हो रही हैं, इसके सिस्टम कवर हो रहे हैं, तो हमने खुद से इसके ऊपर कोई काम क्यों नहीं करना पड़ा? वो ऑलरेडी मिल गया हमें मुफ्त में, मुफ्त में इन ऑलरेडी उसी रिपोर्ट में इंक्लूड हो गया। और अगर सब सर्विस एंटिटी तो है, लेकिन सर्विस ऑडिटर ने अपनी रिपोर्ट में सब सर्विस एंटिटी के सिस्टम को कवर नहीं किया, तो हमने क्या करना है? तो हमने वो सारे काम जो इस केस में करने थे, वो सारे काम अब इसके लिए भी करने हैं। स्टैंडर्ड एक लाइन बोलता है, जरा लाइन बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो कहता है अगर सर्विस ऑडिटर सर्विस एंटिटी की रिपोर्ट पे सब सर्विस की एक्टिविटीज को कवर नहीं करता ना, तो यूजर ऑडिटर के लिए सब सर्विस एंटिटी सर्विस एंटिटी बन जाती है, और वो काम जो उसने इधर करने थे इधर करेगा। लेकिन बस आगे नहीं सोचना, हाँ? सोच रहे हैं ना, अगर इसकी भी सब सर्विस हुई तो उसकी भी सर्विस है, तो इसी तरह चलते जाएंगे। लेकिन स्टैंडर्ड यहां पे कह के बाद क्लोज हो गया स्टैंडर्ड। ये लास्ट कंसेप्ट हमारा यही है। वो कह रहा है अगर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन किसी सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज कर रही हुई, तो आपने देखना है कि क्या सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट में सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटीज डिस्क्राइब हो रही हैं कि नहीं। अगर सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है, नया कंसेप्ट है ना इसलिए दोहरा के बात कर रहा हूं बार बार, ठीक है। अगर सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को यूज किया जा रहा है, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन सब सर्विस को यूज कर रही है, तो हमने देखना है क्या सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की टाइप 1 या टाइप 2 रिपोर्ट में सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन कवर हो रही है कि नहीं। अगर कवर हो रही है तो इसको कहते हैं इंक्लूसिव मेथड ऑफ रिपोर्टिंग।
इसको क्या कहते हैं? इंक्लूसिव है। बेहतरीन बेहतरीन, हमने कुछ नहीं करना, यूजर ऑडिटर ने कुछ नहीं करना। लेकिन अगर सर्विस ऑडिटर की रिपोर्ट में सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटी कवर नहीं हो रही तो इस मेथड ऑफ रिपोर्टिंग को क्या कहते हैं? Carve out method. Carve out, out कर दिया इसने, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट से सब सर्विस को क्या कर दिया? आउट कर दिया। इस सूरत हाल में क्या होगा? यूजर ऑडिटर को सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रोल्स का भी एविडेंस लेना पड़ेगा। यूजर ऑडिटर को सब सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रोल्स का भी एविडेंस लेना पड़ेगा। सेम स्टैंडर्ड अप्लाई होगा। मैं कुछ कुछ बात समझ आए? ठीक है, अब सिंपल। अच्छा, अगर फर्ज कीजिए ये हमने डिस्कस कर लिया, जो हमें टाइप वन या टाइप टू रिपोर्ट मिलती है, ये किसी और पीरियड, पीरियड मिसमैच है, जैसे वो कंपोनेंट वाले I S A six hundred में था, पीरियड मिसमैच है, तो क्या करें भाई? जो पीरियड मैच है ना, छह महीने का एविडेंस मिल गया, जो बाकी के छह महीने हैं उनमें देखें कोई चेंज वगैरह तो नहीं, एडिशनल प्रोसीजर परफॉर्म कर लें। एडिशनल प्रोसीजर क्या होंगे? हम चेंज वगैरह देख लेंगे सिस्टम में। हाँ जी, याद है I S A five zero five में बाज़ औक़ात ऐसा होता था, डेटर को कंफर्मेशन लेटर भेजा, दस महीने का बैलेंस कंफर्म कर दिया, तो हम बाकी दो महीनों पे क्या करते थे? एडिशनल प्रोसीजर। वही कंसेप्ट यहाँ। समटाइम ऐसा होता था inventory account balance sheet date पे नहीं होती थी, आगे पीछे किसी टाइम पे हो जाते थे, तो क्या करते थे? एडिशनल प्रोसीजर, रोल बैक या रोल फॉरवर्ड। वही कंसेप्ट इधर है कि अगर रिपोर्ट आउटसाइड रिपोर्टिंग पीरियड किया तो फिर जितने छह सात आठ महीने मैच होते हैं उनका एविडेंस मिल गया हमें, बाकी का एडिशनल प्रोसीजर। और एडिशनल प्रोसीजर में वो बताता है ये कि देखेंगे पर्सनल चेंज तो नहीं हुए, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन वगैरह वगैरह। अच्छा, अगर आपको अब सिंपल क्वेश्चन रूटीन वाला, क्लाइंट ने हमारे, अब मैं नाम यूज कर रहा हूं, यूजर ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ सर्विस सोर्स की हैं, लेकिन आपको ये प्रोसीजर परफॉर्म करके सफिशिएंट अप्रोप्रिएट एविडेंस नहीं मिल सका, तो क्या करना चाहिए? स्कोप लिमिटेशन होगी। ओपिनियन क्या होगा?
प्रोसीजर लगाएंगे टेस्ट ऑफ कंट्रोल वीक
हाँ, टेस्ट ऑफ कंट्रोल वीक है तो सब्सटेंटिव प्रोसीजर बढ़ा देंगे। और अगर अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल ही नहीं मिली, देखिए टेस्ट ऑफ कंट्रोल ऑप्शनल होते हैं, अगर, अगर वो कहे ना, थोड़ा टेक्निकल डिस्कशन करता हूं, अगर कहे ना टाइप टू रिपोर्ट नहीं मिली, टाइप वन मिल गई है, आप कहेंगे ठीक है, अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंट्रोल मिल गई, टेस्ट ऑफ कंट्रोल नहीं हुए, सब्सटेंटिव प्रोसीजर बढ़ा दो, यही कह रहे हैं ना आप। और अगर टाइप वन भी ना मिले और ये प्रोसीजर भी ना हो सके, अब क्या होगा? अब स्कोप लिमिटेशन होगी क्या नहीं?
देखेंगे जो आउटसोर्सिंग की है वो सिग्निफिकेंस है कि नहीं?
हाँ, अगर वो मटेरियल है, स्कोप लिमिटेशन हो गई, और अगर वो फंक्शन मटेरियल है, क्वालिफाइड ओपिनियन। भाई आ गया। चलिए जी, यही वो बता रहा था। अगर अंडर सफिशिएंट अंडरस्टैंडिंग आपको कंट्रोल की ऑब्टेन नहीं होती तो वो क्या होगा? Scope limitation. क्या हम सर्विस ऑडिटर के वर्क को अगर यूज करते हैं रिपोर्ट में उसका जिक्र कर सकते हैं? नहीं कर सकते, अनलेस रिक्वायर्ड बाय लॉ हो या नेसेसरी हो। ये वही कंसेप्ट है जो I S A 620 में था और 600 में भी था कि एक्सपर्ट के वर्क को रेफर नहीं करना आपने रिपोर्ट में अनलेस रिक्वायर्ड बाय लॉ हो या, अ, मॉडिफिकेशन एक्सप्लेन करने के लिए जरूरी। चलिए, तो ये मुझे बताइए कि आपने सबसे अहम चीज क्या पढ़ी कि अगर सर्विसेज आउटसोर्स हो रही हो तो आपने कंट्रोल्स पे अंडरस्टैंडिंग कैसे ऑब्टेन करनी है। ठीक है जी। अब देखिए टाइप 1 टाइप 2 रिपोर्ट बार बार जिक्र आ रहा है ना, तो क्या दिल कर रहा है आपका रिपोर्ट पढ़ने का?
चाहे रिपोर्ट देख।
शाबाश शाबाश। ऐसा कीजिए आप जल्दी से 402 को कंप्लीट करें। 3402 में कुछ भी नहीं है, सिर्फ रिपोर्ट है 3402 में, और वो रिपोर्ट अभी पढ़ते हैं। पढ़ क्या आपको घर से पढ़ने के लिए दे दे? बिल्कुल भी नहीं। अगर ये भाईजान रिस्क असेसमेंट के 3 क्वेश्चन करके लाए हुए ना तो रिपोर्ट घर से पढ़ने के लिए दे दूंगा। 3 नहीं, 2 नहीं, 1, ये ले, ये हाल होता है। कोई घर से पढ़े, इधर ही पढ़े, इधर ही पढ़े। अभी पहले आप नोट्स पढ़ लें, अभी आप नोट्स पढ़ लें, ठीक है, 402, तब तक मैं रिपोर्ट आपके सामने रखता हूँ, ठीक है, 3402 पढ़ता है जी, पास कीजिएगा। चलिए जी, रीडिंग आपने कर ली होगी। अब हम 3402 की तरफ जा रहे हैं। 3402 में कंसेप्ट तकरीबन वही है जो 402 में है, फर्क सिर्फ ये है कि इसमें, अ, रिपोर्ट उसने डिस्कस की है, ठीक है। इसमें सबसे अच्छी चीज पता क्या है, अगर आप सिर्फ रिपोर्ट पढ़ लेना, एक रिपोर्ट, आपके 402 और 3402 दोनों के कंसेप्ट रिवाइज हो जाते हैं सिर्फ एक रिपोर्ट पढ़ने से, ठीक है। जैसे आप खुद सोचें 700 में Auditor रिपोर्ट का फॉर्मेट दिया ना, अगर आप उसके एक एक लफ्ज को समझ आए ना तो आप Audit के आधे से ज्यादा कंसेप्ट समझ जाते हैं। हर सिग्निफिकेंट कंसेप्ट जो Audit का है ना उसका जिक्र रिपोर्ट में जरूर होता है, ठीक है। उसी तरीके से, अ, फोर थ्री फोर जीरो टू की रिपोर्ट पढ़ लें तो हर कंसेप्ट जो 402 या 3402 का ना उसका रिपोर्ट में जिक्र जरूर आता है। अभी पहले आपको टाइप 1 और टाइप 2 रिपोर्ट में फर्क बता रहा है, कह रहा है 402 में तो आपको सिर्फ मैंने झलकी दिखाई थी, डेफिनेशन दे के आगे निकल गए थे। अब जरा डिटेल डिफरेंस मे बी आई क्या पूछ ले, नजर आ रहा है? शाबाश, वरना नोट्स आपको दिए हुए हैं। सबसे पहले स्कोप, कह रहा है, कह रहा है स्कोप, टाइप 1 के स्कोप में क्या होगा, दो चीजें, टाइप 2 की स्कोप में क्या होगा, तीन चीजें। टाइप 1 रिपोर्ट के स्कोप में क्या क्या होता है, description of system, design of control. और टाइप 2 के स्कोप में क्या होता है, डिस्क्रिप्शन ऑफ सिस्टम भी, डिजाइन ऑफ कंट्रोल भी, और operating effectiveness of test of control भी। क्लियर जी? टाइप 1 रिपोर्ट में टेस्ट ऑफ कंट्रोल शामिल नहीं होते, ये ध्यान में रखिएगा। जो टाइप 1 में शामिल है वो टाइप 2 में भी शामिल है, लेकिन जो टाइप 2 में है टाइप 1 में नहीं है, ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल। दूसरा, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिखी होती हैं भाई, हर रिपोर्ट में, अ, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लिखी होती है ना, तो इसमें भी लिखी होगी। अब ये देखिए ऊपर वाले खाने में कह रहा है सर्विस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी, और नीचे क्या कह रहा है सर्विस ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी। मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्या है, सिस्टम को डिस्क्राइब किसने करना है, डिस्क्राइब किसने करना है, मैनेजमेंट ने। ऑडिटर ने ये बताना है कि डिस्क्राइब सही हुआ है कि नहीं हुआ। जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर किसने करनी होती है नॉर्मल ऑडिट में, मेरे और ऑडिटर ने क्या करना होता है, बताना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही हुई कि नहीं। कंट्रोल ऑब्जेक्टिव बताने हैं और design, implementation and operating effectiveness control ये बताना है। हाँ, टाइप 1 में ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस कंट्रोल की बात नहीं होगी, टाइप 2 में होगी। यानी रिस्पॉन्सिबिलिटीज दोनों रिपोर्ट में है। टाइप 1 रिपोर्ट में सिर्फ उसके सिस्टम और कंट्रोल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और टाइप 2 में ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस की भी शामिल है। क्लियर? क्योंकि देखिए दोनों में बेसिक डिफरेंस तो एक ही है कंट्रोल्स का, टेस्ट ऑफ कंट्रोल का, बाकी सारे डिफरेंस उसी की वजह से आ रहे हैं। इंडिपेंडेंस एंड क्वालिटी कंट्रोल, क्या सर्विस ऑडिटर का सर्विस एंटिटी से इंडिपेंडेंट होना जरूरी है? सर्विस ऑडिटर का क्वालिटी कंट्रोल स्टैंडर्ड पूरे करना जरूरी है? सर्विस ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी? अच्छा, टाइप 1 की रिस्पॉन्सिबिलिटी, टाइप 2 की रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्या फर्क है? टाइप 1 में सर्विस ऑडिटर ने ओपिनियन एक्सप्रेस करना है सिर्फ डिजाइन ऑफ सिस्टम पे, डिस्क्रिप्शन ऑफ सिस्टम पे और डिजाइन ऑफ कंट्रोल पे, और टाइप 2 में description of system plus design of control plus operating effectiveness of control. शाबाश। लिमिटेशन, क्या ये लिखा जाएगा कि ये रिपोर्ट सिर्फ सर्विस एंटिटी के यूजर्स के लिए है और उनके ऑडिटर के लिए है और कोई इसको इस्तेमाल ना करे। जब कभी स्पेशल पर्पस रिपोर्ट बनती है, यूजर को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है ना, तो ये भी स्पेशल पर्पस नहीं लग रहा आपको कि जनरल पर्पस है, स्पेशल एक बार तो कह रहा है लिमिटेशन लिख देंगे कि ये किसी स्पेसिफिक, अच्छा ये इंटरेस्टिंग बात सुने, वो कह रहा है ये सर, सर्विस ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी यूजर्स हैं सबके लिए है, किसी स्पेसिफिक एक ही फरमाइश के लिए नहीं है।
भी बात समझ आ रही है? Report prepared for broad range of, अच्छा ब्रॉड रेंज ऑफ यूजर का मतलब ऑल यूजर नहीं है, नहीं समझ आई? हाँ, लिमिटेशन। अगर, अगर किसी बैंक के कहने पे रिपोर्ट बनाई जा रही है नॉर्मल Audit में, ठीक है, दो स्टेटमेंट दे रहा हूं, आपने बताना दोनों में फर्क है कि नहीं। This report is only prepared for MCB, दूसरा this report is only prepared for bankers. फर्क है ना? क्या आप ये कह सकते हैं दोनों स्पेशल पर्पस, दोनों में पार्टीज को रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है। फर्क सिर्फ यह है कि जब हम बैंकर्स का वर्ड यूज कर रहे हैं तो ये ब्रॉड रेंज हो गई, यानी इसमें सारे बैंकर शामिल हो गए, लेकिन बैंकर के अलावा और कोई नहीं इस्तेमाल कर सकता। तो यहां पे भी broad, broad range of user से मुराद ऑल यूजर नहीं है, कौन है? सिर्फ जो यूजर ऑर्गेनाइजेशंस हैं और उनके auditor. Opinion, type 1 report में कितने ओपिनियन होंगे? टाइप 1 में कितने? टाइप 2 में पढ़ के देखें, इसमें नंबर ऑफ ओपिनियन के अलावा एक और फर्क भी है, मैं देखता हूं आप बूझ पाते हैं कि नहीं। पढ़े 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 शाबाश। टाइप 1 में कह रहा है whether description fairly present the system as designed and implemented, ये तो डिस्क्रिप्शन ऑफ सिस्टम पे ओपिनियन हो गया। फिर whether related control stated in description should be designed and implemented as at, ये डिजाइन ऑफ कंट्रोल पे ओपिनियन हो गया। इसमें तीन, सिस्टम पे भी, डिजाइन पे भी और ऑपरेटिंग, तीन। एक फर्क, एक और भी फर्क है, हाँ, एक में एज ओन है, एक में थ्रू आउट द पीरियड। इसका मतलब है टाइप 1 की रिपोर्ट होती है एज ओन। अब अगर आप जाके देखें तो उसमें डेट और पीरियड दो टर्म यूज हुई हैं। टाइप 1 में हमने देखना डेट अप्रोप्रिएट है कि नहीं, टाइप 2 में डेट के साथ पीरियड भी, ठीक है। Description of test of control, type 1 में टेस्ट ऑफ कंट्रोल की डिस्क्रिप्शन होगी, टाइप 2 में होगी। यूजर एंड पर्पस वो डिस्क्राइब कर सकते हैं स्पेशल पर्पस। अच्छा, यहां पे एक बात कह रहा है to be useful minimum period for type 2 report is 6 months. ये ना टाइप 2 की रिपोर्ट वो 2 महीने की दे दें हमें, कह रहा है कम से कम 6 महीने का एविडेंस आपको मिल रहा हो तो बाकी 6 महीनों का आप एडिशनल प्रोसीजर से हासिल कर सकते हैं। लेकिन टाइप 2 से अगर रिपोर्ट से एविडेंस ही आपका 2 महीने मैच हो रहे हुए,
एक्सेप्टेबल
अगर कोई नवंबर की अक्टूबर की कंफर्मेशन भेजी उसका बैलेंस आया तो दिसंबर तक का एडिशनल प्रोसीजर से एविडेंस मिल सकता है। अगर फरवरी में ही भेज दिया वो थोड़ी 10 महीनों का थोड़ी होगा भाई, 2-3 महीनों की जुगाड़ लग जाती है, 8-10 महीनों की जुगाड़ तो ना लगती।
दोबारा भेजना यस सर।
यही समझा रहा है to be useful minimum period type 2 report is कम से कम 6 महीने का एविडेंस आपको टाइप 2 से मिल जाए, बाकी फिर आप एडिशनल की तरफ जाएं। अब आ गया आपका फॉर्मेट।
रिपोर्ट। इसमें एक दो बातें सुन लें, हम पढ़ेंगे, हम एक एक लफ्ज पढ़ेंगे, बेफिक्र हो जाए। जाना तो नहीं है ना आपने कहीं आज। हाँ। अगर आप ओरिजिनल स्टैंडर्ड देखेंगे उसमें दो रिपोर्ट्स हैं, एक टाइप वन की, एक टाइप टू। हमने कहा हम दो रिपोर्ट पढ़ने बैठेंगे तो दो बज जाएंगे रात के, ऐसे नहीं, दस को बज जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे ज्यादा हमने नहीं बैठ। तो हमने क्या किया कि दो रिपोर्ट्स की एक रिपोर्ट बना दें। इस जब जब रिपोर्ट को रीड करेंगे ना, आपको तीन तरह के सेंटेंसेस मिलेंगे। एक वो सेंटेंस जिसकी ना सिंगल अंडरलाइन है ना डबल अंडरलाइन है, जैसे ये, ये दोनों में है। फिर आपको वो सेंटेंसेस मिलेंगे जो सिंगल अंडरलाइन है, जो एक ही दफा अंडरलाइन है, वो टाइप वन रिपोर्ट में मिलेगा, टाइप टू में नहीं मिलेगा। और एक वो है जो इसके नीचे दो अंडरलाइन है, दो दफा अंडरलाइन, डबल अंडरलाइन, टाइप टू में मिलेगा। जो सिंगल अंडरलाइन है सिर्फ टाइप वन, जो डबल अंडरलाइन है सिर्फ टाइप टू, और जो नो अंडरलाइन है वो दोनों में। स्टार्ट करें जी। कह रहा है इंडिपेंडेंट सर्विस, इंडिपेंडेंट इसका मतलब यह है सर्विस ऑडिटर का इंडिपेंडेंट होना जरूरी है। Service auditors assurance report, assurance report का मतलब यह भी Assurance एंगेजमेंट है, Assurance एंगेजमेंट है। इसका मतलब क्या, Assurance एंगेजमेंट में सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर ओपिनियन दिया जा सकता है, उधर भी सब्जेक्ट मैटर हो सकते हैं। ये उसकी एग्जांपल आगे, controls, on description of controls and their design and operating effectiveness. इसका मतलब क्या हुआ, अगर टाइप वन रिपोर्ट है तो यहीं पे खत्म हो जाएगी, क्योंकि उसने सिर्फ डिस्क्रिप्शन पे और डिजाइन पे ओपिनियन देना है। और अगर टाइप टू रिपोर्ट है ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस पे। To X Y Z service organisation, user नहीं सर, क्योंकि ये सर्विस ऑडिटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को रिपोर्ट दे रहा है, फिर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन यूजर ऑर्गेनाइजेशन को देगी और यूजर ऑर्गेनाइजेशन हमें देगी। स्कोप बताइए क्या फर्क होगा, टाइप वन में दो चीजें होंगी, टाइप टू में तीन। We have been engaged to report on XYZ service organization description at page number three से लेके सेवन तक। ये वो साथ में फाइनेंशियल स्टेटमेंट अटैच की हुई है एक तरह से। For processing customer transaction throughout the period, यानी कस्टमर, इसका मतलब है sales and billing system outsource हुआ है। Throughout the period this to date this and on the design and operation of controls related to control objective stated in description. ठीक है जी, वो कह रहे हैं हमें एंगेज किया गया है कि हम डिजाइन और ऑपरेशंस पे भी, देखिए ऑपरेशंस को अंडरलाइन किया डबल, डिजाइन को नहीं किया।
डिजाइन तो टाइप 1 में भी होता है, होता है। ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस कंट्रोल सिर्फ टाइप 2 में होती है, इसलिए उसको डबल अंडरलाइन किया है। Related to control objective stated in description. ये बात समझ आ गई। फिर आगे कह रहा है we did not perform any procedure regarding operating effectiveness controls included in description and according do not express any opinion thereon. ये क्या कह रहा है इसमें? कह रहा है टेस्ट ऑफ कंट्रोल में ओपिनियन नहीं दे रहे। ये किस रिपोर्ट में लिखा जाएगा? टाइप 1 में। टाइप 1, टाइप 2 में तो ओपिनियन देते हैं, इसलिए ये सिंगल अंडरलाइन है। जी जी
Throughout the period.
हाँ, वो थ्रू आउट और एज, वो टाइप 1 और टाइप 2 के लिहाज से आ जाएगा। टाइप 1 है तो आप एज ऑन लिख देंगे, टाइप 2 है तो period. X Y Z service organisation responsibility ये आते थे। X Y Z service organisation responsible for preparing and description and accompanying statement at page number, जिसमें सारा सिस्टम डिस्क्राइब किया होगा। सिस्टम सारा रिपोर्ट के, रिपोर्ट के अंदर ओपिनियन आता है, सिस्टम सारा थोड़ी डिस्क्राइब होता है। भाई सब्जेक्ट मैटर रिपोर्ट के अंदर ही आ जाता है क्या? क्या सब्जेक्ट मैटर लगा होता है? तो इसीलिए वो ये जो सफा नंबर बता रहा है, इस सफा नंबर पे क्या लिखा होगा? सिस्टम्स और कंट्रोल एक्टिविटीज वगैरह, including completeness, accuracy and method presenting description statement, providing the service covered by the description, stating the control objective, services covered by description, अहम चीज, control objective, design, implementation and effective operating to achieve the control objective। ठीक है, अब ये देखें, देखिए मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सारी ही होगी ना, डिजाइन, इंप्लीमेंट, ऑपरेट। ऑडिटर ने ओपिनियन ऑपरेटिंग प्रैक्टिस में देना है कि नहीं, ये अलग चीज है। Control to achieve the our independence and quality control, इसमें क्या कह रहा होगा ये? हम इंडिपेंडेंट है, क्वालिटी कंट्रोल स्टैंडर्ड को पूरा किया हमने। क्या हमें एज ऑडिटर सर्विस ऑडिटर की रिपोर्ट पे रिलाई करने से पहले उसकी रिपोर्ट पे प्रोसीजर जो परफॉर्म करने हैं वो तो करने ही करने हैं, उसको भी चेक करना है कि नहीं? उसमें क्या देखेंगे? इंडिपेंडेंट होना चाहिए, कंपिटेंट होना चाहिए, क्वालिटी स्टैंडर्ड्स मीट करता हूं। We have complied the independence and other ethical requirements of code of ethics issued by International Ethics Standard Board, which is founded on the fundamental principle of integrity, objectivity, competence, confidentiality, professional behavior. अगर आपको याद हो थोड़ा थोड़ा कोड ऑफ एथिक्स में पांच प्रिंसिपल थे उसके, इंटेग्रिटी, ऑब्जेक्टिविटी। क्या रहा है, हमने कोड ऑफ एथिक्स की सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा किया है। फिर कह रहा है फर्म ने I S Q C 1 को भी पूरा किया है और हमारा एक कंप्रीहेंसिव सिस्टम है क्वालिटी कंट्रोल्स का, जिसमें हम applicable legal and regulatory requirements को भी फॉलो करते हैं। भाई ये क्लियर हो गया। सर्विस ऑडिटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी, अब क्या है responsibility? Our responsibility is to express opinion on XYZ description and design and operation. Operation कब लिखना है? टायर 2 में। Of controls related to control objective stated in description based on procedures.
We conducted our engagement in accordance with International Standard on Assurance Engagement 3402. यही Assurance रिपोर्ट अब उसका नाम बता रहा है, issued by IASB. That standard requires that we plan and perform our procedure to obtain reasonable assurance about whether in all material respects the description is fairly presented and controls are suitably designed and operating effectively. ठीक है,
अंडरलाइन कर पा रहा टाइप
अंडरलाइन <laughs> चाहे वन ना बन जाए, हाँ। तो आप ऐसा करें, क्या करें, हाईलाइट कर दें, हाईलाइट कर, अंडरलाइन ना करें, टाइप वन बन जाए। An assurance engagement to report on description, design and operating effect controls. At, अब ये एक्सप्लेन कर रहा है आपको पता है, जैसे हम अपने नॉर्मल Audit रिपोर्ट में भी एक्सप्लेन करते हैं ना Audit प्रोसीजर को, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है। क्या है Assurance एंगेजमेंट में जिसमें हमने डिजाइन, डिस्क्रिप्शन, डिजाइन और ऑपरेटिंग फाइनल कंट्रोल पे ओपिनियन देना है। In performing procedure to obtain evidence about disclosures in the service or the description system and design and operating. कहता है रिपोर्ट में हम इन तीन चीजों के ऊपर ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं। Procedure selected depend on service auditor judgment including assessment of risk and that description is not fairly presented and that controls are not suitably designed. कहता है रिस्क है ना, तो हमारे प्रोसीजर रिस्क पे डिपेंड करते हैं, हमारे प्रोसीजर जजमेंट पे डिपेंड करते हैं। ये बात तो उसने 700 की रिपोर्ट में भी लिखी थी। थीम देखें, थीम वैसा ही है जैसा 700 का है, जो सब्जेक्ट मैटर के लिहाज से थोड़ा चेंज कर रहा है, थीम वैसा ही है जैसा 700। And that control not designed or operating factor. Our procedure included testing the operating effectiveness of those controls that we consider necessary to provide reasonable assurance in description. Achieved. अब देखिए ये डबल अंडरलाइन है, इसका मतलब क्या है, ये प्रोसीजर तो सिर्फ test of control type 2 report में आएंगे। An assurance engagement this type also include evaluating overall presentation of the description, suitability of objective और रूटीन की बात कर रहा है। As noted above, we did not perform. अच्छा, ऊपर से स्कोप में भी कहा था और अब रिस्पॉन्सिबिलिटी में भी बता रहा है कि हमने ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस कंट्रोल से रिलेटेड प्रोसीजर परफॉर्म नहीं किया। लेकिन ये कब आएगा पैर टाइप 1 में। We believe that our evidence is sufficient, appropriate, blah blah blah. Limitation of control at service organization. हाँ, यहां पे लिमिटेशन में पता क्या कह रहा है? अब कहता है भाईजान जिस डेट को हमने क्या दिया ना उस डेट पे तो कंट्रोल्स ठीक थे, उसके बाद की जिम्मेदारी कोई नहीं हमारी। अगर आपका पीरियड मैच नहीं करता ना तो बाद वाले के एविडेंस ले लेना तुम। XYZ service organization description is prepared to meet the common needs of broad range of customer and their auditors and may not therefore include every aspect of the system that each individual customer may consider important in its own particular environment. समझ रहे क्या कह रहा है कि हमारी रिपोर्ट सिर्फ किसके लिए बनी है, हर बंदे के लिए नहीं है, सिर्फ यूजर उनके ऑडिटर के लिए। Also because of their nature control that serve may not prevent or detect all errors.
यानी एब्सोल्यूट Assurance नहीं दे रहा। Also, the projection of any valuation effectiveness to future period is subject to risk that control that may become inadequate or fail. कहता है फ्यूचर पीरियड के लिए हमारी जिम्मेदारी कोई नहीं है। जिस दिन हमने टेस्टिंग की उस दिन तो ठीक था सिस्टम, उसके बाद की जिम्मेदारी नहीं है, वो सिस्टम चेंज हो सकता है। ठीक है, फ्यूचर पीरियड पे कंट्रोल्स ऑपरेट हो रहे हैं कि नहीं, इसकी गारंटी कोई नहीं। यही लाइन है। ओपिनियन, अच्छा दो ओपिनियन तो रेगुलर हैं, तीसरे को डबल अंडरलाइन क्यों किया है? पहला opinion, in our opinion description fairly present the system, sales system या परचेज सिस्टम जो भी आउटसोर्स किया हुआ है, as designed and implemented throughout the period. The controls related to control objective stated in the description were suitably designed. System की बात की पहले, कंट्रोल्स की डिजाइन की बात की, कंट्रोल्स की ऑपरेटिंग इफेक्टिवनेस की बात की, कंट्रोल्स टेस्टेड आर नेसेसरी। ठीक है, अब इसमें अगेन वो एज ऑन और थ्रू आउट द पीरियड आपने खुद एडजस्ट कर लेना, टाइप 1 और type 2। Description of test of control, अच्छा सिस्टम क्या Audit रिपोर्ट के अंदर डिस्क्राइब किया गया होगा? नहीं, साथ अटैच किया गया होगा। कंट्रोल जो डिजाइन हुए हैं Audit रिपोर्ट में लिखे गए होंगे। टेस्ट ऑफ कंट्रोल जो ऑडिटर ने परफॉर्म किए हैं क्या ये Audit रिपोर्ट में लिखे गए होंगे? हाँ, ये लिखे गए होंगे, क्योंकि ये तो ऑडिटर ने खुद किए हैं ना, कैम की तरह।
सर कैम की तरह।
शाबाश। Specific control tested and their nature timing included. ठीक है, लेकिन अगर आप नेट पे सर्च करेंगे ना कि मुझे I S A 3402 की रिपोर्ट तो दे दो ताकि मैं कंट्रोल्स वाला टॉपिक जो है ना मेरे सिलेबस में वो तैयार कर लूं, आपको नहीं मिलेगी 3402, शायद ही कोई इक्का दुक्का मिल जाए, नॉर्मली नहीं मिलेगी। क्यों भला? होती हैं, होती क्यों? पब्लिकली अवेलेबल नहीं होती, क्योंकि ये जनरल यूजर्स के लिए नहीं होती, इनकी डिस्ट्रीब्यूशन को रिस्ट्रिक्ट किया जाता है। देखा इंटेंडेड यूजर एंड फिर बता रहे हैं यहाँ पे this report and description is only for customer who have used XYZ service organization system and their auditors who have sufficient understanding to consider it along with their other information. ठीक है, बाय कस्टमर्स। तो यहां पे वो एक तरह से स्पेसिफाई कर रहा है किन यूजर्स के लिए है रिपोर्ट। फिर साइन, सिग्नेचर और एड्रेस वगैरह। रिपोर्ट को समझ आए? पहले हमने टाइप 1 टाइप 2 का फर्क पढ़ा, फिर उसके बाद रिपोर्ट दोनों। अब हमने टाइप 1 की रिपोर्ट पढ़ी क्या टाइप 2 की? दोनों की। शाबाश। आगे छोटा सा कंसेप्ट है, कह रहा है सर्विस ऑडिटर क्या मॉडिफाइड यूजर ऑडिटर की बात नहीं कर रहा, यूजर ऑडिटर का ओपिनियन हमने पढ़ लिया अभी कि अगर अंडरस्टैंडिंग में ना मिले तो क्वालिफाइड। सर्विस ऑडिटर अपने सर्विस ऑर्गेनाइजेशन का ओपिनियन मॉडिफाई कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है, ये कह रहा है। अगर सिस्टम फेयरली डिस्क्राइब नहीं हुआ, कंट्रोल सही डिजाइन नहीं हुए, और कंट्रोल सही ऑपरेट नहीं हो रहा है तो ओपिनियन मॉडिफाई कर। ये तीन ही थे ना, तो तीनों ओपिनियन थे ना, जो काम नहीं हो रहा होगा उसका ओपिनियन मॉडिफाई कर देगा, बाकी दो का सही, क्योंकि तीनों ओपिनियन अलग अलग हैं। क्लियर? अब क्या रह गया वाला? घर जाना, ऐसे नहीं करते। एक चीज तो भूल गए आप। आपको कैसे पता चलेगा जो मैंने पढ़ाया सारा सही पढ़ाया? हो सकता है सारा कुछ गलत पढ़ाया हो। है, जब आप गलत पास पेपर करके पक्का कराएंगे भाई, कराएंगे। देखिए ये अच्छा है, पहले आप कोशिश करें और फिर बाद में डिस्कशन हो, ज्यादा अच्छा है। अगर आप करके आए तो, तो वादा करते हैं इसके पास पेपर करके आएंगे। फोर आ जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं भी डिस्कस कर लेता हूँ, कर लें डिस्कस, पास करवा दूं फिर पेपर। अच्छा चले, तो, अ, कौन से क्वेश्चन करने हैं ये कैसे पता चलेगा आपको? हाँ ये दी मैं, शाबाश। वरना वो मैंने पीडीएफ और एक्सेल की फाइल व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दी है ना, आपने वो पेपर सारे वो जिप फाइल करके, और एक्सेल की फाइल जो है वो आपके पोर्टल पे अवेलेबल है, और चूंकि पेपर का साइज ज्यादा था वो पोर्टल पे अपलोड नहीं होता, व्हाट्सएप ग्रुप पे कर दिया।
ये सर वो क्या की हुई है।
तो आपने डाउनलोड कर लेना है, एक्सेल की फाइल से आपको पता चल जाएगा कि किस स्टैंडर्ड का कौन कौन सा क्वेश्चन किस अटेम्प्ट में आया है। फिर आप रेलिवेंट पीडीएफ फाइल उस पेपर की ओपन करके क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेंगे। ठीक है जी, कल खास तौर पे आपने ये करना लाजमी, आपसे तो जरूर चेक करूंगा। चलिए अब आपकी होम असाइनमेंट आपने 402 और 3402 इन दोनों के क्वेश्चन जो हैं रिटन फॉर्म में करके लाने हैं। अगर कंप्लीट ना भी करें ना तो बुलेट पॉइंट लिख दीजिएगा कि मेन कंसेप्ट क्या है, ठीक है, बुलेट पॉइंट, ताकि पता चल जाए कि आप सही जगह पे पहुंच पा-, भी पा रहे हैं कि नहीं पा रहे। ठीक है, चलिए आज का लेक्चर यहाँ खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज।